शेमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
तू ही मेरी माता, तू ही पिता है, दया हम पे रखना, भरोसा तेरा है। तू ही मेरी माता, तू ही पिता है, दया हम पे रखना, भरोसा तेरा है। तेरा प्यार मुझसे है कितना पुराना, कोई भी समय हो मेरे काम आना। तेरा प्यार मुझसे है कितना पुराना, कोई भी समय हो मेरे काम आना। सांसों का बंधन यही कह रहा है कि सांसों का बंधन यही कह रहा है, दया हम पे रखना, भरोसा तेरा है। तू ही मेरी माता, तू ही पिता है, दया हम पे रखना, भरोसा तेरा है।
You? Yes, me. अरे ओए अकल के दुश्मन यार, कम से कम घर वालों को तो चैन से रहने दिया कर। मुझे लाइफ में पढ़ना भी है यार। Shut up. मेरा क्या, मैं तो शट अप हो जाऊंगा, मगर आपके पिताजी यानी कि मेरे चाचा जी शट अप नहीं होने वाले। चाचा का बच्चा। I am not चाचा का बच्चा, योर चाचा का बच्चा। I am चाचा का भतीजा। एंड चाचा is waiting down for you. नीचे आपका इंतजार हो रहा है। हाँ हाँ नखरे।
Good morning dad. English tune पर तो नाचते रहते हो, कभी हमारी धुन पर भी थिरक किया करो। मतलब मतलब कि कुछ काम करो, सचिवालय जाकर ये टेंडर जमा कराओ।
टेंडर? वो टेंडर इम्पॉसिबल डैड, मुझे बहुत जरूरी काम से जाना है।
क्या काम है? दोस्तों के साथ मटरगश्ती करना, क्लबों में जाकर नाचना गाना और पैसा पानी की तरह बहाना।
तुम फिर मेरे बेटे के पीछे पड़ गए।
मम्मी। हम्म।
अपने लाडले भतीजे को क्यों नहीं काम पर लगाते?
अरे एक वही तो है जो हर साल कॉलेज में फर्स्ट आकर हमारे घराने का नाम रोशन करता है, और एक ये जिसे किसी चीज की फिक्र नहीं। ये लो टेंडर, ये पचास लाख का है, आज इसकी आखिरी डेट है, आज ही जमा होना जरूरी है। खड़े खड़े मुंह क्या देख रहे हो, लो और जाओ।
लो बेटा लो, जाओ।
शांति देवी, अगर तुम प्रकाश की इसी तरह तरफदारी करती रहोगी तो उसे अपनी जिम्मेदारियों का एहसास कब होगा?
देखो जी, इन फिजूल बातों के लिए मेरे पास बिल्कुल वक्त नहीं है। आज मुझे महिला समाज की मीटिंग में नारी और उसकी जिम्मेदारी इस विषय पर भाषण देने जाना है। हाँ हाँ।
नारी और उसकी जिम्मेदारी, और तुम
Shut up. हाँ।
अपनी अक्ल का चश्मा तो टूट गया है और चलिए दूसरों को रास्ता दिखाने।
ओए मेरी जवानी के झटके, मेरे प्यारे प्यारे भांजे। अरे मामा तुम और इस वक्त? बच्चे मैं तुझे तो लेने आया हूँ, कहाँ जा रहा तू? डैडी ने एक टेंडर के काम से भेजा है। अबे बुजुर्गों का कहना सिर्फ सुनने के लिए होता है, करने के लिए नहीं। और फिर आज तो नूरे चमन ब्यूटी एक खजाना इंतजार कर रही है, जिसे देखकर आंखें कह उठेंगी आफरीन। तो देरी किस बात की, let's go let's go. Beauty oh beauty oh beauty.
सुनिए,
ए मिस्टर,
हम्म, आपने मुझसे कुछ कहा?
नहीं, पेड़ पौधों से कहा। तुम्हें और कोई काम है या नहीं?
क्या मतलब?
तुमने ये फूल मेरी तरफ क्यों फेंका?
लगता है आपको कोई गलतफहमी हुई है।
मैं तुम जैसे सड़क छाप मजनुओं को अच्छी तरह पहचानती हूँ।
अरे बड़ी बदतमीजी आप। मैं इतनी देर से आपसे इज्जत से आप आप करके बात कर रहा हूँ और आप तुम पर उतर आई। आप समझते क्या आपने आपको? अरे आपको देवी अप्सरा है जो आप पर फूल बरसाऊं मैं। देखिए मैम साहब, मैं आप जैसी लड़कियों को अच्छी तरह जानता हूँ। जब कॉलेज में कोई भाव नहीं देता ना तो कोई ना कोई बहाना बनाकर चली आती है आप लोग। और भगवान के लिए ये दाव पेच किसी और पे आजमाइएगा। आप उठो ऐसे। खामखा मेरे शरीर का वक्त खराब कर दिया।
You brute, देख लूंगी तुम्हें।
कमाल है।
मेरी जान के झटके, क्या चाल है।
अच्छा तो ये आपका कमाल है।
अबे हाँ, खामे खामे तूने उस बुलबुल को झटके देकर उड़ा दिया।
कहो तो वापस बुला लूं?
अरे बुला बुला, तेरे पर तो लड़कियां तितलियों की तरह मरती, साली हमको कोई घास नहीं डालती। अरे जल्दी बुला, चली जाएगी। बुला बुला जल्दी जल्दी जल्दी।
बुलाता बुला बुला बुलाता बुलाता हूँ बुलाता हूँ।
ओ बड़ा मजा आया उस दिन। अरे राकेश जी क्या हुआ, कोई हाथ लगी कि नहीं? हाय, कातिल हसीना थी क्या क्या थे लटके, पर मेरी किस्मत में जवानी के झटके।
Yes, come in.
Sir ये लिफाफा मिला है, ये आप ही का है?
हाँ, तुम्हें कहाँ मिला?
कोई रास्ते पर गिरा गया, मैंने उन्हें रोकने की कोशिश की लेकिन वो चले गए।
बेटी, तुम नहीं जानती तुमने मुझे कितने बड़े नुकसान से बचा लिया है। ये लो, ये रख लो।
ये जी नहीं, बेटी कहाँ है? वो बख्शिश नहीं, आशीर्वाद दीजिए।
खुश रहो बेटी, खुश रहो। क्या नाम है तुम्हारा?
जी सीता,
वाह, जैसा नाम वैसा ही गुण। कहाँ रहती हो?
साकार सोसाइटी, हीरानगर। मैं चलती हूँ।
Thank you very much.
पहले ये बताओ कितने का पानी किया?
सिर्फ बारह सौ रुपयों का।
शोभा, तुम अच्छी तरह जानती हो कि मेरी तनख्वाह सिर्फ पंद्रह सौ रुपए है। उसमें से तुमने बारह सौ रुपए तो साड़ियों पे खर्च कर दिए। हर वक्त इसी तरह पैसा उड़ाओगी तो बाकी घर कहां से चलेगा? कहां से लाऊंगा पैसे?
पैसा पैसा पैसा। अरे कौन सा रोकड़ा पैसा देकर आई हूँ? कर्जे से तो उठाकर लाई हूँ।
कर्ज कमजोरी का पहला कदम है।
अच्छा, और आखिरी कदम?
बर्बादी।
तो तुम भी सुन लो, मेरी बाप का घर बहुत आबाद है। ऐसी साड़ियों पर तो मैं
सुधीर कुमार, अगर दो मामूली साड़ियां खरीदने की औकात नहीं है तुम्हारी तो फिर मेरी बेटी से शादी क्यों की थी? हाय, मेरे तो करम फूट गए। अरे कितनी बार समझा तुम्हें कि उतार दो एक खाकी वर्दी और लग जाओ हमारे बिजनेस में।
मैं अपनी खुददारी बेचकर ससुराल के मेहरबानी के टुकड़ों पर जीना नहीं चाहता।
हाँ, चल बेटी, अब ये घर तेरे रहने के लायक नहीं रहा। और सुनो, जब तुम मेरी बेटी की खुशियां खरीदने के काबिल हो जाओ तब आना इसे लेने। चल।
अरे बच्चे हमारे साथ तो ऐसे झटके ही झटके।
टेंडर जमा कराए?
जी डैड। हाँ वो जी जीजा जी, मैं भी साथ में गया था। आपको तो मालूम है मेरा हर काम पक्का होता है।
काम पक्का है, इसीलिए तो टेंडर पक्की सड़क पर पड़ा था। एक तो मेरे बेटे को गुमराह करते हो और ऊपर से मेरी आंखों में धूल झोंकते हो। तुम्हारा इस घर में आना मना है, इसके बावजूद भी तुम इतने बेशर्म हो कि बार बार मेरे बेटे के साथ।
मैं कहती हूँ मेरे भाई को देखा नहीं कि लगे जली कटी सुनाने। अरे एक लिफाफा तो गिराया है, कोई जागीर तो नहीं चली गई।
शांति,
तुम चुप रहो जी, मुझे कुछ नहीं सुनना है। जाओ तुम लोग जाके फ्रेश हो जाओ, तैयार हो जाओ, मैं तुम्हारे लिए खाना लगाती हूँ। हाँ जाओ।
जी बहना।
हाँ? अरे शोभा, तो अब तक वहां क्यों खड़े है? अरे घबरा मत, मैं अभी जिंदा हूँ। जा मेरे कमरे में जा। हाँ?
शांति देवी, इस तरह बार बार बेटी के ससुराल में जाकर पति पत्नी के सुख में आग लगाना अच्छा नहीं है।
देखो जी, क्या अच्छा है क्या बुरा है वो मैं अच्छी तरह से जानती हूँ, समझे?
हम्म, समझ में नहीं आता इस घर का क्या होगा। हे भगवान, तुझे पता है? नहीं तो मुझे क्या पता होगा।
A for apple, A for apple, B for bat,
जीवन के सब। अरे सतीश जी, आप मेरे घर पे?
राकेश, मेरी एक प्रॉब्लम आ गई यार।
for
मेरे घर का पेंटिंग का काम चल रहा है और मेरी मुन्नी की टीचर उसे पढ़ाने आ गई है, इसलिए मैं उन दोनों को तुम्हारे घर।
हम्म। अरे सतीश जी, ये आप ही का तो घर है, उसमें problem क्या है?
Thank you, thank you very much.
No problem, don't worry, be happy.
D for dog.
हम्म, जवानी के झटके।
बहुत प्यास लगी है। प्यास लगी है? आ, मैं तुम्हारे लिए पानी लेकर आती हूँ।
ले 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 मुन्नी बेटे, मुन्नी बेटे, बहुत प्यास लग रही है। वो क्या है ना बेटे, गर्मी बहुत है। तुम एक काम करो बेटे, पानी से प्यास नहीं बुझने वाली, ये पैसे लो, नीचे जाके आइसक्रीम खा कर आओ। और बेटे एक काम और करना, बहुत सारी आइसक्रीम खाना है, खूब सारी आइसक्रीम खाना, जल्दी वापस मत आना बेटे। गुड चाइल्ड है।
नमस्ते।
कौन है आप? मुन्नी कहाँ गई? और ये दरवाजा क्यों बंद किया आपने?
टीचर जी, बच्चों को तो आप कितना अच्छा पढ़ाती हैं, आज मुझे भी जवानी का पाठ पढ़ा दीजिए ना, जवानी के झटके। जी फॉर गर्ल नहीं, एम फॉर मदर, ए मास्टरनी।
कुर्ता मेरे लिए रॉ सिल्क का है ना?
हाँ।
लगता है दुनिया भर को अकल बांटते बांटते तेरा दिमाग बिल्कुल खाली हो गया है।
क्या हुआ दादाजी?
ये क्या है? एक मामूली कॉटन की साड़ी। अपने लिए सिल्क की साड़ी नहीं ला सकती थी क्या?
ओहो दादू, साड़ी सिल्क की हो या कॉटन की, क्या फर्क पड़ता है? अच्छे संस्कार तो दोनों में एक जैसे नजर आते हैं।
वाह, क्या बात कही बेटी तुमने।
सर आप आइए। दादू आप
आप आप मास्टर रामदास जी तो नहीं हैं?
आप कौन हैं?
मैं घनश्याम, शिवपुर वाला घनश्याम, आपका स्टूडेंट।
अरे घनश्याम, घनू, जीते रहो बेटा, जीते रहो। लगता है तुम बहुत बड़े आदमी बन गए हो।
ऐसी बात नहीं है सर, सब आपका आशीर्वाद है।
खुश रहो बेटा, खुश रहो।
आपको मालूम नहीं, आपकी इस बेटी ने मुझे लाखों के नुकसान से बचाया है। इसके लिए एक छोटा सा तोहफा लेकर आया हूँ। लो बेटी, इसे रख लो।
जी, इसकी कोई जरूरत नहीं।
सर, आप इसे कहीं नहीं, इसे रख ले।
रख ले बेटा, रख ले। ये मेरा बहुत ही प्रिय शिष्य है। रख ले,
रख ले बेटा।
Thank you.
क्या हुआ यार?
अरे मामू, इसको कहते हैं जवानी के झटके।
झटके, मगर चार सौ चालीस वोल्ट के। ये आदमी आने वाली, चल यार चलते हैं यहाँ से।
ऐसा क्या? Hold it.
हम भी देखें इन झटकों में कितना करंट है। Watch out.
ये पिटेगा क्योंकि मैं पहले पिट चुका हूँ।
Hi girls.
Oh, hi handsome.
अरे तुम लोग यहाँ क्या कर रही हो? सी बीच में एक फैंटास्टिक प्रोग्राम चल रहा है, तुम लोग मेरे साथ क्यों नहीं चलती हो? हाँ?
क्यों गर्ल्स चले? हाँ हाँ चलो, तुम भी चलो ना। तुम लोग जाओ।
आप भी चलिए ना।
जी नहीं, मैं नहीं जा सकती।
क्यों?
मेरे अपने कुछ उसूल हैं।
ओह, असूल तो आजकल हर गली के नुक्कड़ पे बेचे जाते हैं मैडम।
उसे खरीदने वाले घटिया लोग होंगे। मैं गैरों के साथ कहीं नहीं जाती।
गैरों को कभी अपना भी बना के देखिए मेम साहब। Come on darling, come on.
लगता है ये थप्पड़ तुझे होश में लाने के लिए काफी है।
सर, आपका शिष्य होने के नाते गुरुदक्षिणा देने की जगह आज मैं आपसे कुछ लेने आया हूं।
मैं कुछ समझा नहीं बेटा।
मैं सीता बेटी का हाथ अपने बेटे प्रकाश के लिए मांगने आया हूं।
तुम तुम घनश्याम दास जी, आप कहीं मेरी गरीबी का मजाक तो उड़ाने नहीं आए?
नहीं सर, नहीं। मेरे पास करोड़ों की दौलत है, लेकिन संस्कारों का खजाना नहीं। और आपकी बेटी सीता, वो साक्षात संस्कार मूर्ति है सर।
लेकिन संस्कारों से तो सिर्फ शादी नहीं होती बेटा।
मुझे कुछ नहीं चाहिए। अगर आप मेरी बात मान लेंगे तो मैं समझूंगा कि आपने मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया है।
सुना था कृष्ण के महल में सुदामा गए थे, लेकिन सुदामा की कुटिया में कृष्ण को जाते आज पहली बार देखा है बेटा, पहली बार देखा है।
तो मैं बात पक्की समझूं?
हाँ।
कल सीता बेटी को लेकर मेरे घर आप जरूर आ जाइएगा।
Welcome welcome, चले आए जानम यूं फूलों में अटके, अब तो लग जाए जवानी के झटके।
ये क्या बदतमीजी है?
उस दिन मेरा फेंका हुआ एक फूल तुम्हें पसंद नहीं आया, इसलिए मैंने मलिकाए हुस्न के लिए फूलों की सेज सजाई है।
तो वो तुम्हारी हरकत थी।
जी हाँ। हेलो, अपने इस आशिक को एक किस दे दो बेबी।
जब तक तुझे फटके नहीं पड़ेंगे तेरे जवानी के झटके खत्म नहीं होंगे।
अबे हट!
अरे फट!
मैं तुझे बाद में देख लूंगा बच्चे, जवानी के झटके।
हाँ हाँ, तेरा ये जन्म मेरे ही झटके देखने के लिए हुआ है। देख के जा, देख के जा।
तुम क्यों ताक झांक कर रहे हो?
फिल्म लाइन के हीरो हीरोइन की माफी के उल्लू का पट्टा और उल्लू की पट्टी रास्ते पर टाइलर कर रहे हैं। बच्चे लोग आँख बंद करो। तुम लोगों को नहीं देखने का है, एडल्ट सीन है, एडल्ट सीन है, हम लोगों को देखने का। Darling Johnny Johnny.
तुम क्या जानो प्यार किस चिड़िया के नाम? देखा, तुमसे समझदार तो बच्चे हैं, प्यार तो मर्द लोग करते हैं।
तो क्या मैं मर्द नहीं हूँ? ये पांडवों की फौज ऐसे ही पैदा नहीं हो गई है। हाँ, ये उधार के नहीं है, अपनी मेहनत के है।
अरे चुप, हमें चालो नहीं तुम्हें।
चलता हूँ ना, चलता हूँ ना, नहीं तो ये पांडव लोग अपने लिए द्रौपदी ढूंढने लगेंगे। अबे चुप! अरे अजीब बच्चा लोग है, कभी ताली बजाता है, कभी नाक दिखाता है, कभी आंख दिखाता है, कभी दांत दिखाता है, क्या क्या दिखाता है। तो छुट्टा पड़ी है।
अरे सामने जो नहीं, नहीं तो एक्सीडेंट था।
अरे एक्सीडेंट हो गया है, उसी को तो मैं देख रहा हूँ। ले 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 ले।
अरे ओ मालिक, तुम्हारा साहब घर पे है? ऐसे घूर घूर के क्या देख रहे हो? कभी लड़की नहीं देखी क्या? मैं पूछ रही हूँ, प्रकाश साहब घर में हैं?
हाँ हाँ।
अरे मेरी प्यारी प्यारी बहना, अगर वो सोनिया इस घर की बहू बनकर आ जाए तो तुम तो सोने का पंखा झलोगी।
हाँ? हाँ? अच्छा।
हाँ, hello Sonia, Come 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 come, please आइए।
Rakesh.
ये प्रकाश की मम्मी शांति देवी, प्रकाश की सिस्टर शोभा, अपनी Sonia.
हेलो। हेलो। Beautiful.
Hi Sonia.
Hi Prakash.
Rakesh तुम्हारी बहुत तारीफ कर रहा था, सच कहा इसने, बहू हो तो ऐसी।
शांति देवी,
हाँ?
होने वाली बहू का चेहरा नहीं, उसके कदम देखे जाते हैं।
सोनिया, ये मेरे डैड हैं। क्या ये? <laughs> लेकिन मैं तो इन्हें घर का माली समझी थी।
जी ठीक पहचाना आपने, घर के बागबान को माली ही कहते हैं और एक अच्छे माली को फूलों की और कांटों की सही पहचान होती है। क्यों चाचा जी? है?
बिल्कुल सही है बेटे।
I am sorry old man, let us forget it yeah and let us compromise.
Shut up! दो कौड़ी की लड़की, तेरी ये हिम्मत?
मेरी इतनी बड़ी इंसल्ट। प्रकाश, राकेश, अब मेरा यहाँ रुकना बहुत मुश्किल हो गया।
मैं तुम्हारी मुश्किल आसान कर देता हूँ, वैसे भी तुम इस घर की बहू बनने लायक नहीं हो। चाचा जी, मैं इन्हें बाहर का रास्ता दिखाता हूँ। आ जाओ आ जाओ आ जाओ।
एक मिनट अमर, हाँ। इस नमूने को भी बाहर ले जाओ।
प्यार से चलते हैं, जवानी के झटके मारने पड़ेंगे।
प्यारी बहना, देखो ये तो आपने ये क्या किया डैडी?
ठीक किया है मैंने। तितली की तरह डाल डाल घूमने वाली लड़की इस घर की बहू नहीं बन सकती। और सुनो, कल तुम यहीं रहोगे। मैंने तुम्हारे रिश्ते की बात कहीं और चलाई और वो लोग तुम्हें देखने आ रहे हैं, समझे?
मगर डैडी।
तुम जा सकते हो, मुझे और कुछ नहीं सुनना है।
कौन है वो लड़की?
मेरे गुरु रामदास जी की पोती।
क्या वो संस्कारी है?
बिल्कुल, और तुमसे कहीं ज्यादा।
और पैसे वाली?
चाची, संस्कार कोई पैसे वालों की जागीर नहीं होती।
तुम चाचा भतीजा कुछ भी करो, मेरा लड़का तो मेरी पसंद की लड़की लाएगा।
<laughs> चाची, चाचा जी को इस घर के लिए बहू चाहिए, कैबरे डांसर नहीं चाहिए।
हाँ?
लव टू लव।
चलो चल शोभा।
क्या शोभा?
चुप।
अमर, भगवान जब ये अक्ल बांट रहा था तब तेरी चाची कहाँ थी?
हाँ?
कहाँ थी तेरी चाची?
झोपड़ी होती।
हाँ?
सो रही थी। आ, सो रही थी।
ऐसे ही ऐसे ही है।
चांदी की साइकिल सोने की सीट, आओ चले डार्लिंग चले डबल सीट। चांदी की साइकिल सोने की सीट, आओ चले डार्लिंग चले डबल सीट।
चांदी की साइकिल सोने की सीट, आओ चले डार्लिंग चले डबल सीट।
हम भी जवां हैं, तुम भी जवां हो, बोलो जी बोलो, चलना कहाँ है?
के गाँव में,
बंसी बजाऊं मैं पेड़ों की छाँव में,
तू है गोविंदा मैं तेरी राधा,
नाचा करें हम जमुना की राहों में। कोई जन्म हो मेरे सनम हो, टूटेगी ना अपनी प्रीत।
आ चले डार्लिंग चले डबल सी, चांदी की साइकिल सोने की सी, आ चले डार्लिंग चले डबल सी। हाँ सुनो, जहाँ मैं जाना चाहती हूँ तुम ले चलोगे?
अजी कह के तो देखो।
जहाँ भीगा भीगा मौसम हो, हम हो और तुम हो।
बरसे रे बरसे अंबर से पानी,
भीगे रे भीगे मेरी जवानी।
ओ बरसे रे बरसे अंबर से पानी,
भीगे रे भीगे मेरी जवानी।
शोला बनी है चढ़ती जवानी,
अंग लगा मैं तेरी दीवानी।
बिजली नाचे बादल गाए हम दोनों के गीत।
आ चले डार्लिंग चले डबल सी, चांदी की साइकिल सोने की सी, आ चले डार्लिंग चले डबल सी।
आप कब आए? नमस्ते नमस्ते।
नमस्ते बेटा।
बहुत अच्छा हुआ।
जीते रहो,
ये है बेटा प्रकाश।
खुश रहो बेटा, खुश रहो।
बैठिए। रामदास जी।
जी,
सीता बिटिया नहीं आई?
आ, उसके स्कूल में बच्चों की परीक्षा चल रही है।
अच्छा अच्छा।
लेकिन मैं उसकी तस्वीर लाया हूँ।
हाँ हाँ।
जी हाँ, ये लीजिए।
लाइए जरा मैं भी तो देखूं मेरी होने वाली भाभी कितनी खूबसूरत है। लो भैया जरा गौर से देख लो।
लगता है ये थप्पड़ तुझे होश में लाने के लिए काफी है।
ये आपकी बेटी है?
हाँ बेटे।
मुझे ये शादी मंजूर है।
छोटी छोटी बातों पर शोभा सुधीर से झगड़ा कर लेती है और अब तुम्हारी चाची उसे पति का घर छुड़वा कर यहां ले आई। अब तो मैं सुधीर से नजर भी नहीं मिला सकता। अमर, मैं चाहता हूं तुम किसी तरह सुधीर को मनाकर प्रकाश की शादी में आने के लिए राजी कर लो।
अरे आप फिक्र मत कीजिए चाचा जी, सुधीर भैया को तो मैं मना लूंगा।
सारी अशांति की जड़ तो तुम्हारी चाची है। पता नहीं उसके माँ बाप ने उसका नाम शांति कैसे रख दिया।
बाय मिस्टेक रख दिया होगा।
आई गंगूबाई, तुम तो हमेशा तूफान मेल की तरह आती हो। चल पहले कपड़े धो ले। मैं अभी आई।
अरे ठहरिए मेम साहब, मेहमान को दरवाजे पे खड़ा करके जा रही हूँ।
तुम मेरे पीछे पीछे यहाँ तक?
क्या करूँ, साया आगे आगे सूरज पीछे पीछे।
अच्छा, और अगर सूरज आगे होता?
साया पीछे पीछे।
<laughs> इंटरेस्टिंग।
सो तो मैं हुई, मगर तुम ये बताओ कि इसमें कसूर किसका, साये का कि सूरज का?
दोनों का।
दोनों का है ना, तो फिर
अरे आशा, कौन है?
भैया,
दूर के। नमस्ते जीजा जी।
अरे अमर, तुम घर में सब कैसे?
सब फर्स्ट क्लास है।
आओ आओ बैठो। कहो कैसे आना हुआ?
सुधीर भैया, मैं और चाचा जी शोभा के बर्ताव से बहुत शर्मिंदा है। खैर, चाचा जी बहुत याद करते हैं आपको, और मैं उन्हीं के कहने पर आपको प्रकाश भैया की शादी पर इनवाइट करने आया हूँ। ये रहा कार्ड।
Thank you. आप आप बैठो, तुम्हारा इनसे परिचय करवा दूं।
इनसे परिचय कराने की कोई जरूरत नहीं, इनसे तो सारा का सारा कॉलेज परिचित है।
मतलब तुम एक दूसरे से पहले मिल चुके हो?
हाँ, कॉलेज में एक साथ है हम।
अरे भाई, तुम्हारी भाभी की कजन है।
भाभी के कजिन? फिर इनका यहाँ क्या काम?
देखो आशा, जैसे हाथ की पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती, इसी तरह परिवार का हर सदस्य एक जैसा नहीं होता। तो मेरी शादी में यहाँ नहीं थी इसलिए अमर को नहीं जानती, वरना अमर बहुत जिंदा दिल लड़का है। एनीवे, जब चाचा जी ने मुझे इतने प्यार और इज्जत से बुलाया है तो मैं शादी में जरूर आऊंगा।
जरूर।
अच्छा मैं चलता हूँ, ड्यूटी का वक्त हो गया।
हाँ भैया, वैसे भी पुलिस वालों को वक्त का पाबंद होना ही चाहिए। <laughs>
और सुनो, अमर बहुत दिनों के बाद घर आया है, इसलिए मेहमान नवाजी में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। Okay, see you, all the best.
Bye bye. हम्म,
क्या देख रहे हो?
देख रहा हूँ कि लोग कितनी जल्दी बेईमानी पे उतर आते हैं।
इनका यहाँ क्या काम?
वाह। खैर सुना नहीं तुम्हारे भैया ने क्या कहा? मेरी मेहमान नवाजी में कोई कमी नहीं होनी चाहिए।
ओहो मेहमान जी, कहिए कैसे नवाजे आपको?
कैसे?
हुँ?
ऐसे।
जीजा जी ने तुम्हारी मर्जी के बगैर उस लड़की को इस घर की बहू बनाकर तुम्हारे सर पर बिठा दिया।
तो क्या हुआ? घर की मालकिन आखिर मम्मी है ना?
अरे काहे की मालकिन, तू कमीनी है, कामचोर है, बर्तन धो, कपड़े धो, है खड़ी क्या है?
अरे
पैर दबा, पैर दबा।
ए, ए, ये क्या बकवास कर रहा है तू? हाँ?
अरे बहना, ये मैं नहीं कह रहा, ये वो कहेगी, वो तुम्हारी बहू।
हाँ?
और अगर तुमने जरा भी चूं चाक की तो झटके मार के घर से बाहर निकाल देगी।
अच्छा, तो मेरे अच्छे भैया तू भी सुन ले। अरे उस लड़के ने जिस घाट का पानी पिया है उस घाट पर मैंने कपड़े धोए हैं।
Well done, well done, well done. वाह, आखिर हम भी तो देखें ये सूरत इस घर के लायक है कि नहीं। वाह।
आप?
जी हाँ, मैं मैंने कहा था ना तुम्हें, असूलों को गली गली के नुक्कड़ पर खरीदा जाता है।
सुनिए, हम एक नई जिंदगी शुरू करते हैं, पिछली बातों को भूल जाइए।
<laughs> तुम कहती हो तो भूल जाते हैं, why not? ये तुम्हारे थप्पड़ का जवाब है। अब जिंदगी भर इस घर की चार दीवारी में सड़ती रहोगी।
सुनिए, ये सरासर अन्याय है।
अरे प्रकाश, क्या हुआ? कहाँ जा रहा है तू? जहन्नुम में।
स्वर्ग छोड़कर जाने वालों के लिए जहन्नुम ही बाकी रहता है।
हमारे टुकड़ों पर पलने वालों के साथ मुझे बहस करने की जरा भी आदत नहीं है।
ये प्रकाश को क्या हो गया है?
क्या कहा? प्रकाश सुहाग रात में घर छोड़कर चला गया?
हाँ मामा, यही मौका है बदला लेने का।
गुड मॉर्निंग भाभी। भाभी, प्रकाश कहाँ है?
वो सो रहे हैं।
सो रहे हैं। भाभी, अच्छा इंसान अपनी अच्छाइयों से दूसरों की बुराइयों को ठीक तो कर सकता है, मगर उन पे पर्दा नहीं डालता।
अमर, कल रात जो भी हुआ उसमें मेरा कोई कसूर नहीं,
भाभी, अरे तुम तो वो आईना हो जिसमें चाचा जी ने इस घर के सुख का सुनहरा सपना देखा है।
लेकिन लेकिन मैं अकेली।
ओहो, इस घर में तुम्हारा ये छोटा देवर है ना हर कदम पे तुम्हारे साथ। हम्म, अपना पहला दिन हंसते और मुस्कुराते हुए शुरू करो। चलो हंसो हंसो हंसो। हाँ, ये हुई ना बात।
बहू, ए बहू,
जा गई फूलन देवी आंटी।
मैं चलती हूँ।
हाँ जाओ।
क्या कर रहे थे ऊपर?
जी माँ जी, मैं
घर का काम कौन करेगा? तेरा बाप?
तेरे दादा ने नौकरों की फौज नहीं भेजी है यहाँ।
कुछ खाना वाना भी बनाना आता है? जी, इस घर में कोई मामूली खाना नहीं बनता। हमारे खाने में भी अमीरी की खुशबू आती है। ये लो लिस्ट और जाओ किचन में।
महाराज, माली
जी आया।
आपने बुलाया मालकिन?
हाँ महाराज, तुम आज खाना नहीं पकाओगे, समझे?
जी।
देखो, तुम दोनों आज सिनेमा देखने चले जाना। ये लो पैसे।
अटेंशन प्लीज, महाराजाओं के महाराज, रसोइयों के सरताज अमर कुमार हाजिर है। ये है आपका बीए पास देवर कम कुक यानी कि टू इन वन। आज आपको इस रसोई घर की भूगोल यानी कि ज्योग्राफी दिखाएगा। खुल जा सिम सिम। यस, धनिया मिर्ची जीरा हल्दी और ये है गरम मसाला। इस घर की तरह गर्मा गर्म है और दर्जे में है आला। और ये है सब्जियां आलू गोभी कद्दू। ये है तीखी मिर्ची तुम्हारी ननद की तरह बुद्धू।
हम्म
और ये है वो ऐतिहासिक छुरी जो बहुत तेज चलती है, बिल्कुल तुम्हारी सास की जुबान की तरह।
अमर, तुम क्यों मेरे लिए इतनी तकलीफ ले रहे हो?
हर दुखियारी भाभी का सहारा उसका देवर ही होता है। तो हो जाए शुरू? हाँ हाँ या।
हाँ, हो जाए।
हाय राम, इतने सारे आइटम्स उसने अकेले ने पकाए हैं। कोई जादूगर नहीं है क्या?
इतना खुशबूदार खाना इससे पहले तो हमारे घर में कभी नहीं पका।
ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं, चुपचाप बैठो और खाना खाओ।
लेकिन शांति देवी, ये तो कमाल हो गया।
अरे कमाल नहीं चाचा, धमाल हो गया। ये रहा ताजा लज्जतदार और गर्मा गर्म खाना, पूरिया, कचौरियां, सब्जियां, दाल पुलाव वगैरह वगैरह वगैरह, एंड अबव ऑल मिठाइयाँ।
अरे वाह,
ये है भाभी के जादुई हाथों का कमाल, बेमिसाल।
आंटी, ये क्या पुरिया है? बिल्कुल चमड़े की तरह ठंडी।
अरे चाची, अंदर तुम्हारी तरह गर्मा गर्म पूरियां तली जा रही है। ये चाची के लिए पूरियां पेश की जाए। ये पुरिया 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 पुरिया, ये लो, है ना गर्म। <laughs> शोभा तुम भी थोड़ लो।
अरे बहू, तुमने पहले ही दिन खाना पकाना शुरू कर दिया। रसोईया कहाँ है? नौकर कहाँ गए?
रसोईया अपनी मर्जी के खिलाफ बीमार हो गया है और नौकरों को जबरदस्ती पिक्चर देखने के लिए भेज दिया गया है। बोलो शोभा जी की जय।
अमर,
ये कोई खाना है?
माँ, सब्जी तो जली हुई है,
और चावल तो बिल्कुल कच्चे हैं।
दाल में नमक ही नहीं।
अरे हाँ रे,
यही खाना बनाया है तुमने?
अगर तुम भाभी से अच्छा खाना पका सकती हो तो अपने ससुराल जाकर अपने पति को क्यों नहीं खिलाती?
मेरा इतना बड़ा अपमान, मैं ये खाना नहीं खाऊंगी।
हाँ बेटी तू ठीक कह रही है, हम कहीं बाहर खाना खाएंगे। चल।
अरे बाहर, ऐसी बाहर कहाँ चाची?
चुप,
शांति देवी, भरी हुई थाली ठुकराना ये भगवान का अपमान है।
Shut up.
Ram Ram. अरे अपने भगवान का तो ये सुबह शाम अपमान करती रहती है, क्या बोलना है।
भगवान बचाए। <laughs> अरे बहू, तुम क्यों परेशान होती हो?
हाँ
अरे तीस सालों में मैं तुम्हारी सास को खुश नहीं कर सका और तुम्हें तो इस घर में आए हुए तीस घंटे भी नहीं हुए। चलो बैठो बैठो।
हाँ, बैठो बैठो, खाना वाना खाओ।
हाँ
आज खाने का और भी मजा आएगा, अंदर की बात।
हाँ बिल्कुल।
<laughs>
इससे कहते मर्दानगी के झटके, एक ही थप्पड़ में सारा घमंड चूर चूर हो गया। हाँ
और मामू क्या प्रोग्राम है?
यार प्रकाश, इस घर में काम करने के लिए एक नौकरानी की कमी थी, इसे लाके तूने वो कमी भी पूरी कर दी।
पति का काम करना पत्नी का फर्ज है। पत्नी पति का दर्पण होती है, लेकिन रंडवा क्या जाने घर गृहस्थी का सुख।
सीता, ये तुम क्या पकड़ी?
वाह प्रकाश वाह, लोग रावण को बुरा कहते हैं, मगर रावण ने भी कभी सीता पर हाथ नहीं उठाया था।
अबे ओ सीता के लक्ष्मण, अपनी हद में आकर।
डैडी ने जरा लिफ्ट क्या दे दी, अपने आप को इस घर का मालिक समझने लगा है।
इस घर का मालिक तो तुम अपने आप को समझने लगे हो। पराये लोगों की बातों में आकर अपनी देवी जैसी पत्नी की बेइज्जती करते हुए शर्म नहीं आती तुम्हें? अबे वो जवानी के झटके, मेरे दिए हुए फटके तेरे सड़े हुए दिमागी कंप्यूटर में अच्छी तरह फिट नहीं हुए क्या?
इस घर में तो गूंगे भी झटके देने लगे। चला।
हेलो
सीता, मैं प्रकाश बोल रहा हूँ।
ठहरिए, मैं माँ जी को बुलाती हूँ।
नहीं नहीं, मुझे तुमसे ही बात करनी है।
मुझसे?
हाँ सीता, आज शाम को यूथ क्लब में हमारे दोस्तों ने हमारी शादी की खुशी में एक शानदार पार्टी रखी है।
जिसे आपने पत्नी का अधिकार नहीं दिया, अगर वो पार्टी में आ जाए तो आपकी बेइज्जती नहीं होगी?
सीता, तुम्ही ने तो कहा था पिछली बातें भूलकर हमें नई जिंदगी शुरू करना चाहिए।
मैं नहीं आ सकती।
अगर तुम नहीं आओगी डार्लिंग तो हमारी वहां बेइज्जती हो जाएगी। क्या तुम मुझे माफ नहीं करोगी?
तो मैं ये समझूं कि तुमने मुझे माफ कर दिया?
हाँ सीता, हाँ, तुम्हें मेरी कसम सीता, तुम आओगी ना? Please darling, please.
हाँ।
हमारी बेइज्जती का बदला सीता से पार्टी में जम कर लेंगे।
ए भाभी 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 भाभी, एक मिनट एक मिनट एक मिनट। अरे बाबा बाबा बाबा, क्या बात है, अचानक बड़ी खुश लग रही हो।
अमर, वो आज
हाँ, आज क्या हुआ?
आज हमारी शादी की खुशी में एक पार्टी है, तुम्हारे भैया ने मुझे बुलाया है।
हाँ, शादी की खुशी में पार्टी और भैया ने तुम्हें बुलाया है?
हाँ हाँ, अभी अभी उन्हीं का फोन था, सब कुछ ठीक हो गया। अमर, आज मैं बहुत खुश हूँ, बहुत खुश हूँ।
भाभी, मुझे ऐसे लगने लगा था कि नहीं है, मगर है।
क्या
भगवान, उसने तुम्हारी सुन ली। क्या बात है, that means no फिक्र forever. Wish you all the best. क्या बात है, तुम्हारी चांदी हो गई है। भाभी, इस घर में पहली बार तुम्हें खुश देखकर मुझे बहुत खुशी हुई है।
अरे वाह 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 वाह, क्या बात है महारानी, बहुत चट रही हो। हाँ
माँ जी, आज आज उन्होंने मुझे पार्टी में बुलाया है।
लो, आज उन्होंने मुझे पार्टी में बुलाया है। बेशरम कहीं की, घर में अचार के मसाले आ पड़े हैं, उन्हें कूट पीस कर तैयार करने के बजाय शोभा इसे पार्टी याद आ रही है।
देखो ना मामा।
नहीं तो क्या, जा स्टोर में मसाले की चार बोरियां पड़ी है, उसे कूट पीस कर आज ही तैयार करना है, समझी? मैं कुछ सुनना नहीं चाहती। चल शोभा।
चलो मामा।
माँ जी, माँ जी, आज उन्होंने मुझे पहली बार।
मैं कुछ सुनना नहीं चाहती। तू अगर काम नहीं करेगी तो मसाले कौन पीसेगा? तेरा वो कलमुआ दादा।
आसमान से उतर कर तेरा बाप आएगा।
शोभा, मैंने आज तक किसी काम से इनकार नहीं किया, फिर मेरे बाप दादा को क्यों बीच में लाती हो?
क्या दो कौड़ी की लड़की?
देख, हम लोग बाहर से आएंगे तब तक मसाले पीस कर तैयार हो जाने चाहिए, नहीं तो मैं तुझे पीस डालूंगी, समझी?
बड़ी पार्टी में जाएगी।
नहीं तो क्या, चल शोभा।
चलो मामी।
अरे क्या हुआ? अभी थोड़ी देर पहले गया तो तुम्हारे चेहरे से चांदनी बरस रही थी, ये अचानक काले बादल क्यों घिरा है?
अमर, लगता है मैं पार्टी में नहीं जा सकूंगी।
क्यों?
माँ जी मसाले की चार बोरियां छोड़ गई हैं आज ही कुटने के लिए।
हम्म, तो ये नाटक है। अरे don't worry, फिकर नॉट भाभी, आखिर तुम्हारा ये लक्ष्मण जैसा देवर कम सेवक टू इन वन किस दिन काम आएगा, तुम पार्टी जरूर जाओगी।
लेकिन कैसे?
ऐसे थोड़ी बताऊंगा, पहले हंसो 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 हंसो। ये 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 हुई ना बात। Now don't worry, फिकर नॉट, मैं यूं गया और यूं आया।
आ जाना, आ जाना, जरा हाथ बटाना, आ जाना, जरा हाथ बटाना। भाभी के सर पे मुसीबत पड़ी है, भाभी के सर पे मुसीबत पड़ी है। रामा गजब मुश्किल की घड़ी है, रामा गजब मुश्किल की घड़ी है। इनको पिया से, इनको पिया से मिलने जाना, आ जाना, आ जाना, जरा हाथ बटाना,
जरा हाथ बटाना।
सासू जी इनकी करेले का फूल,
सासू जी इनकी करेले का फूल। बैरन ननदिया चुभे बन के शूल, बैरन ननदिया चुभे बन के शूल।
ओ हो, सासू जी इनकी करेले का फूल,
बैरन ननदिया चुभे बन के शूल।
बाबुल के जैसा ससुर जी का प्यार,
देवर करे भैया जैसा दुलार।
रूठे सजन को, रूठे सजन को है आज मनाना, आ जाना, आ जाना, जरा हाथ बटाना,
हाथ बटाना।
जब जब तुझे देखूं बोले ये मन, तू सीता भाभी मैं तेरा लखन। तू जो हंसे तो तू जो हंसे तो हंसेगा जमाना। आ जाना आ जाना जरा हाथ बटाना, आ जाना जरा हाथ बटाना।
अरे वाह, वो अरे जाओ मेरी भाभी, इतना बंटन की कहाँ चली?
काम हुआ कि नहीं?
नहीं आ, जी हाँ जी हाँ,
हाँ? हाँ? ये क्या हना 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 लगा रखी है? हुआ कि नहीं काम? कहाँ मसाले?
सब अंदर रखा है, आप देख लीजिए।
अरे अरे ओ, अरे सुन तो, अरे
आखिर पार्टी में चली ही गई।
हाँ चल तो देखे क्या किया है उसने।
ये तो कमाल हो गया।
हाय, अरे ये तो चमत्कार हो गया। ये लड़की कोई काला जादू तो नहीं जानती?
मम्मा, मुझे तो ये कोई चुड़ैल लगती है।
हाँ?
अरे क्या बात है चाची, क्या बात है शोभा, इतनी तेजी, इतनी स्पीड। अरे आठ दिनों का काम तुम दोनों ने आठ घंटे में किया कैसे?
काम करे हमारी जूती।
चुड़ैल कहेगी।
हाँ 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 चुड़ैल।
कौन चुड़ैल? चाची चुड़ैल? चाची चुड़ैल? चुप।
अरे
अरे चाची को चुड़ैल बोलती है? अरे इस घर में तो देवी और देवता रहते हैं गुनाहों के। अरे मैंने सच क्यों बोल दिया यार?
Welcome, welcome, friends. Here comes our most eagerly awaited guest, Missus Prakash, yani Sita Devi, a typical Indian lady. Friends, give her a big hand. Yeah, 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 yeah.
Welcome, welcome. Here comes my wife. Meet my friend Ashok Desai. Hello.
जी नमस्ते।
Friends, let's start to enjoy. Let's have some music. Come on, everybody, dance. Baby, come on, come on, move, move, move. Shake your legs. Come on, yeah. Come on, everybody.
Missus Prakash, let's dance.
माफ कीजिए, मुझे ये सब पसंद नहीं।
Look, Sita ji, everybody is dancing happily. Why not me?
I'm sorry.
Come on, come on, dear Sita ji.
Leave me! Behave yourself!
मेरी पार्टी में मेरा अपमान?
Ashok यार, I'm very sorry.
Sorry Prakash.
लगता है तुमने किसी नाइनटीन थर्टी सिक्स के मॉडल के साथ शादी कर ली है।
You're right. Correct. Actually, इसको इस पार्टी में आने की बजाय भजन मंडली में जाना चाहिए था।
ये क्या जाने हम जैसे हाई सोसाइटी के लोगों की सभ्यता क्या होती है।
Oh yeah!
क्या इस तरह खुलेआम अपने जिस्म की नुमाइश करना सभ्यता है? गैर मर्द की बाहों में बाहें डालकर नाचना सभ्यता है? अगर यही तुम्हारी सभ्यता है तो लानत है ऐसी सभ्यता और सोसाइटी पर।
अरे वाह रे मेरी जवानी के झटके। एक तो इस पार्टी में आके पार्टी का कबाड़ा कर दिया, ऊपर से फटके फटके मार रही है। ये भाषण दे रही है और तू सुन रहा है?
न जाने क्यों इस जाहिल गवार को मैंने इस पार्टी में बुलाया। इससे पहले कि मैं तुम्हारा कुछ कर बैठूं, दफा हो जाओ। Get out! I said get out!
काम हो गया। रिलैक्स बच्चे, रिलैक्स।
अपमान, अपमान, अपमान। मुझे मालूम था कि तुम्हारे साथ यही सुलूक होने वाला है। कब तक, आखिर कब तक अन्याय की आग में जलती रहोगी? एक बात कहूं भाभी, अगर जुल्म करना पाप है तो जुल्म सहना उससे भी बड़ा पाप है।
लेकिन क्या करूं, सहती इसलिए हूँ कि कभी तो सुख आएगा।
जिसकी तुम उम्मीद लगाए बैठी हो, उस सुख का सूरज इस घर में ऐसे नहीं उगेगा। उसके लिए तुम्हें इन लोगों का सामना करना होगा।
नहीं अमर नहीं, अगर मैं ऐसा करूंगी तो बैर और बढ़ता जाएगा।
किस बैर की बात करती हो भाभी तुम, किस बैर की? अरे इतना सीधापन भी किस काम का जो तुम्हें तुम्हारे अधिकारों की रक्षा करने से रोके। देखो भाभी, अगर तुम इस घर में ऐसे रहोगी तो ये लोग तुम्हारा जीना मुश्किल कर देंगे, जीना। अब भी वक्त है, अपनी आंखें खोलो और अपने अधिकारों के लिए आवाज उठाओ। अगर देर हो गई तो बहुत पछताओगी भाभी, बहुत पछताओगी। जी हाँ, तुम्हें पैसा देने के लिए कैशियर को मैंने मना किया है।
लेकिन क्यों?
इसलिए कि देवी जैसी भाभी को ठुकरा कर बाजारू लड़कियों पर लौटाने के लिए कंपनी के पास पैसे नहीं है।
भाभी के चमचे, तेरी ये हिम्मत!
प्रकाश, प्रकाश, बहुत हो गया अभी।
इस कंपनी का मालिक मैं हूं, तू कौन होता है?
प्रकाश, घटिया औरतों के तलवे चाटने वाला तू, तू क्या जाने घर की लक्ष्मी की कद्र।
आप मुझे पैसा देते हैं या नहीं?
बिल्कुल नहीं।
अगर मुझे सीधी तरह पैसे नहीं मिले तो आप याद रखिएगा, मैं आपको अदालत में खींचूंगा।
क्या? तू तू अपने बाप को अदालत में घसीटेगा?
कैसा बाप, कैसा रिश्ता। मैं पैसे के लिए कुछ भी कर सकता हूँ। एनीवे, आप कोर्ट में मिलेंगे।
प्रकाश,
प्रकाश आप रखिए, मैं डॉक्टर को बुलाता हूँ।
अबे लल्लू, जब तक कोर्ट का फैसला आएगा तो बूढ़ा हो चुका होगा। और फिर तूने जो सोनिया को हार देने का वादा किया है उसका क्या होगा?
अरे यार, तू ही तो कुछ सोचना।
तुम्हारा खानदानी हार जो सीता के पास बेकार पड़ा सड़ रहा है, किस दिन काम आएगा?
वाह मामू वाह, तू तो गुरु है गुरु।
हाँ, तो फेर ले खोपड़ी पे अकल का झाड़ू और हो जा शुरू।
That's it.
अब देखो जवानी के झटके।
ये क्या कर रहे हैं आप? अपने ही घर में चोरी?
तुम एक बात जान लो, जो चीज मुझे आसानी से नहीं मिलती उसे मैं छीन लिया करता हूं।
क्या वो चुड़ैल हमारा खानदानी हार चुरा कर ले गई?
अरे मेरी प्यारी बहना, मैंने अपनी आंखों से देखा कि वो हार अपने बुड्ढे खुसट दादा को दे आई है। तू खुद ही उससे पूछ ले।
जी, नेकलेस मेरे पास नहीं है।
तो फिर गया कहाँ?
वो मैं नहीं बता सकती।
हरामखोर, ये क्यों नहीं कहती कि अपने कलमुए दादा के इशारे पर भुखमरी मिटाने के लिए वो हार तो उसे दे आई है?
बस माँ जी बस, आज तक मैंने चुपचाप आपके सारे अत्याचार सहे हैं, लेकिन अपने दादा पर लगाए गए झूठे इल्जाम सह नहीं पाऊंगी।
चुड़ैल, हमें अंधा समझती है? हाँ? हमें आंखें दिखाती है? एक तो चोरी, ऊपर से सीना चोरी, नालायक, हरामखोर, बेशरम, मुझे जवाब दे रही है। क्या समझती है अपने आप को?
अरे अरे शांति, भगवान की खातिर मत मारो उसे, छोड़ दो उसे।
जबान काट डालूंगा
शांति, शोभा, मत मारो उसे, मैं कहता हूँ।
अपने आप को। आज तो तुझे मैं नहीं छोड़ूंगी, मार के ही रहूंगी।
दोनों ने बहू पर बहुत अत्याचार किए हैं। भगवान तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा, कभी नहीं। बेटी, मैंने जानबूझकर तुम्हें नर्क की खाई में धकेला, मुझे माफ कर देना बेटा, मुझे मुझे माफ कर देना बेटी, मुझे माफ कर देना बेटी, मुझे।
मेरी सारी संपत्ति मैंने अपनी मेहनत से कमाई है, इसलिए उसका बंटवारा मैं अपनी मर्जी से कर रहा हूँ। प्रॉपर्टी का आधा हिस्सा अपने स्वर्गवासी भाई के बेटे अमर के नाम करता हूँ और आधी प्रॉपर्टी अपनी बहू सीता के नाम करता हूँ। बंगला मेरी धर्म पत्नी शांति देवी के नाम होगा और प्रकाश खर्चे के लिए बहू सीता से हर महीने पांच हजार रुपए लेगा। सॉलिसिटर साहब, जीजा जी ने ये वसीयत होशो आवाज में ही बनवाई थी ना?
जी हाँ, ये वसीयत मैंने खुद लिखी है।
ठीक है ठीक है, अब आप जा सकते हैं।
जी नमस्ते।
प्यारी बहना, ये जीजा तो जाता जाता भी झटका दे गया।
पता नहीं उस जादूगरनी ने और उस कमीने भतीजे ने उन पर क्या जादू किया था।
अगर सारी जायदाद वापस चाहती हो तो उन दोनों को दूध की मक्खी की तरह निकाल बाहर फेंकना होगा।
हाँ, लेकिन कैसे?
वो तुम मुझ पर छोड़ दो।
इस घर में इतना बड़ा हादसा हो गया और मुझे किसी ने खबर तक नहीं दी।
दादू, दादू, सब अचानक हो गया दादू।
क्यों रे?
मेरे पति ने आंखें क्या बंद कर ली? तूने चोर उच्चकों के लिए मेरे घर के दरवाजे खोल दिए।
गहने तो चोरी करके पहले से ही इस बुढ़े को पहुंचा आई है, अब क्या सारी जायदाद इसी के नाम कर देगी?
नहीं तो क्या?
शोभा, ये क्या बदतमीजी है?
वाह वाह वाह, क्या झटके! अरे अब तो ये बिल्ली पंजे भी मारने लगी है।
अरे हाँ रे
चुप रह, तमीज से बात कर। तू कमीनी है, नालायक है, कामचोर है। अगर ये सब कुछ भी ये महारानी तुमसे कहे तो तुम्हें बर्दाश्त करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे स्वर्गीय जीजा जी इस सारी प्रॉपर्टी की मालकिन इन्हें बना गए और इनके साथ बदतमीजी बर्दाश्त नहीं की जाएगी।
ये आप कैसी बातें कर रहे हैं?
राकेश, इस बुड्ढे को धक्के मार मार कर घर के बाहर निकाल दे।
अरे अब भी ले बहना। नहीं मालकिन जी, जरा हटिए। बना के तो रख दूंगा।
अमर बेटे, ये
रामज़ादे, तेरी ये हिम्मत के तो बुजुर्गों के साथ बदतमीजी करे, तुझे तुझे मार डालूंगा मैं।
रुक जा अमर, छोड़ दे, छोड़ दे, छोड़ दे मुझे मेरी कसम।
मत दो मुझे कसम भाभी। अरे चाचा जी क्या गुजर गए? इस कमीने ने अपने रंग दिखाना शुरू कर दिया।
तू कौन होता है हमारे बीच में बोलने वाला?
मैं भी इस घर का बहुत कुछ हूँ चाची। इस घर में बड़ी होने के नाते तुम्हारा ये फर्ज बनता है कि इसे संवारो, मगर तुम तो इस घर को तोड़ने पर तुली हुई हो। और ये शोभा अपने ससुराल में तो आग लगाकर बैठी है, अब इस घर में भी आग लगा रही है। और मेरी एक बात तो कान खोलकर सुनने कमीने, हमारा अभी तक मारा नहीं है, जिंदा है। अगर इस घर की तरफ उंगली भी उठाई ना तो हाथ काट कर फेंक दूंगा। चट। आइए दादाजी, मैं आपको घर तक छोड़ दूं। अब अभी।
अरे भैया जी, हलवा क्या भाव दिया?
चालीस रुपए किलो है बाबूजी।
बड़ा महंगा। ये क्या भाव दिया?
ये दस रुपए किलो है, लेकिन इसमें घासलेट गिरा हुआ है बाबूजी, ये इंसान के खाने के काबिल नहीं है।
अब बहुत अच्छे, मुझे दो सौ ग्राम दे दे जल्दी से।
ठीक है ठीक है बाबूजी।
आ, ये ले। जय माता दी, जय माता दी प्यारी बहना, जय माता दी। खुशी की घड़ी आ गई, मुबारक हो।
क्या बात है?
अरे मैंने एक ही झटके में तुम्हारे बेटे को टाटा बिरला की लाइन में बिठाने का इंतजाम कर दिया है। तुम ये प्रसाद लो बहना, लो खा लो। अरे ये क्या करती हो बहना, भगवान का प्रसाद थूक दो, भगवान तेरे मुंह पर थूक देगा। खा जाओ खा जाओ खा जाओ। अरे प्रसाद में टेस्ट नहीं देखते, खा जाओ, शाबाश।
आखिर बात क्या है?
प्रकाश के लिए बहुत बड़ी फैक्ट्री का भूमि पूजन करके आया हूँ।
अरे वाह, क्या दूर की थोड़ी सोच के आया है।
जीजा जी के बाद इस घर का भला सोचने वाला मेरे सिवा है ही कौन?
हाँ
और बहना, अब इतनी बड़ी फैक्ट्री का भूमि पूजन तो कर आया हूँ, लेकिन काम शुरू करने के लिए कुछ पैसे तो
हाँ, अरे बोल ना, कितने चाहिए?
आ, सिर्फ पांच लाख।
पांच लाख बस, अब भी दिलाती हूँ।
सिर्फ। हाँ।
सीता, जरा ऑफिस से चेकबुक मंगवा कर इसे पांच लाख का चेक तो दे दे।
सीता को क्यों तकलीफ देती हो? मैं आते आते ऑफिस से चेकबुक ले आया था, झटके के साथ पांच लाख का अमाउंट दिया। तुम जरा सीता के साइन करवा दो।
लेकिन उन्होंने तो फैक्ट्री के बारे में कभी जिक्र नहीं किया।
मैं उनसे सलाह मशवरा किए बिना एक पैसा भी नहीं दे सकती।
तेरी ये मजाल, मेरे सर पे चढ़कर बात करने की तेरी हिम्मत कैसे हुई?
मैं अपने पति की भलाई के लिए कुछ भी कर सकती हूँ, लेकिन पहले मेरे दिल को तसल्ली तो हो जाए कि पैसे का सही इस्तेमाल हो रहा है।
बकवास बंद कर।
अरे नहीं बहना नहीं, भगवान के लिए नहीं, इस घर की नई मालकिन के साथ बात करने का तरीका सीख ले, वरना तुझे पैसे पैसे के लिए मोहताज कर देगी। वैसे भी इसकी नजरों में तेरी कोई इज्जत नहीं है, तू कोई मालकिन नहीं है, तू कमीनी है, भिखारन है, नालायक है इसकी नजरों में।
माँ जी, अभी भी वक्त है, संभल जाइए। ये आदमी आस्तीन का सांप है।
ये तो अपने आप को झांसी की रानी समझने लग गई है, और समझेगी भी क्यों नहीं, क्योंकि घर के अंदर इसका प्यारा प्यारा कुंवारा देवर जो घूमता रहता है खुले सांड की तरह, न कोई आगे न कोई पीछे, मैदान पूरा का पूरा साफ, दो नौजवान खिलाड़ी और खेल चालू। वैसे भी प्यार में सब जाए। सीता,
क्या हुआ?
कुछ नहीं कुछ नहीं, तेरी सीता जरा लक्ष्मण रेखा पार करने लगी है।
उसकी ये हिम्मत, मैं अभी देखता हूं उसे।
सब्र कर मेरे झटके, धीरे धीरे सब देख लेगा तू, सब देख लेगा। ये नींद की गोलियां नहीं है, ये बंदूक की गोलियां हैं। अब देखना कैसे लगते हैं झटके पे झटके। शोभा
समझ गई।
अरे शोभा तुम?
अमर, मुझे अपनी गलतियों का एहसास हो गया है। कल मैं अपने पति के घर चली जाऊंगी।
कहते हैं जहां आँख खुल जाए वहीं सवेरा होता है।
लो ये दूध पी लो।
तुम रख दो, मैं बाद में पी लूंगा। हाँ?
बाद में क्यों? अपनी बहन की बात नहीं मानोगे? देखो रात बहुत हो चुकी है, चुपचाप दूध पीकर सो जाओ।
अच्छा लाओ पी लेता हूँ। ये लो बस।
Good night.
Good night.
मैं यहाँ कैसे आ गया?
अच्छा, तो अब तुम ये पूछोगे मेरी जवानी के झटके कि ये कमरा किसका है, और फिर तुम ये पूछोगे मेरी जवानी के झटके कि तुम दोनों रात भर इस कमरे में क्या कर रहे थे।
क्या बात है अमर, क्या हुआ?
अरे लो लो और सुनो,
साफ साफ कहो, कहना क्या चाहते हो?
कहता था कभी रावण ने भी सीता पर हाथ नहीं उठाया है। मेरी जवानी के झटके, तू तो सारी रात हाथ साफ कर रहा था।
प्रकाश,
अमर, प्रकाश तो बीच में मत आओ, तुम चुप रहो।
ये सब झूठ है, मैं आपके हाथ जोड़ती हूँ, अमर से कुछ नहीं कहना।
अब तू इस घर में नहीं रहेगी, निकल जा यहाँ से, निकल जा, तू इस घर के लायक नहीं है।
नहीं, नहीं।
Get out!
प्रकाश, प्रकाश, पागलपन मत कर, इसमें जरूर किसी की चाल है।
You scoundrel! पहले तू मेरी प्रॉपर्टी पर सांप बनकर बैठ गया, उसके बाद तूने मेरी इज्जत पर हाथ डाला, अब अब तू इस कमीने की तरफदारी करने आया मेरे पास। बेटे मैं तुझे फिर देख लूंगा, पहले इस बदचलन को तो यहां से बाहर निकालूं।
अगर यही बात है तो इस घर से भाभी नहीं, मैं जाऊंगा। मगर एक बात याद रखना प्रकाश, भाभी और देवर का रिश्ता माँ बेटे का पवित्र रिश्ता होता है, और इस पर कीचड़ उछालने वाले को भगवान कभी माफ नहीं करता। हाँ।
अमर, अमर, अमर रुक जा अमर। सारी दुनिया तो मेरी दुश्मन बन गई, एक तुम्हारा ही सहारा है, तुम भी मुझे छोड़ के जा रहे हो।
नहीं भाभी, तुम्हारे आंचल का दाग बनकर मैं इस घर में नहीं रह सकता। माफ कर दो मुझे, माफ कर दो मुझे भाभी।
अयोध्या के जैसा है मेरा घराना, हर दिन यहाँ का सुहाना सुहाना, न टूटे ये सपना यही इल्तिजा है, न टूटे ये सपना यही इल्तिजा है, दया हम पे रखना भरोसा तेरा है, दया हम पे रखना भरोसा तेरा है।
सीता।
माँ जी, आप तो मेरी माँ समान है। अगर आप भी मुझे गलत समझेंगी तो इस घर में मुझे कौन संभालेगा, कौन संभालेगा?
तू ठीक कहते बेटी, भूल जाओ उन बातों को। तेरे ससुर तेरे पिता समान थे ना, थे ना? तो फिर चल, आज शाम को कुल देवी के मंदिर में जाकर उनकी आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना करेंगे। हाँ, सब ठीक हो जाएगा।
माँ जी, कुलदेवी का मंदिर कहाँ है?
कुल देवी का मंदिर?
मैं बताता हूँ। चलो आओ, तुम्हें भगवान के दर्शन करा दूं। चलो चलो।
छोड़ दो मुझे, मैं कहती हूँ छोड़ दो मुझे, छोड़ दो। नहीं, नहीं, ऐसा मत करो। नहीं।
क्यों बहना, दे दिए ना आग के झटके, जान छूटी इस मुसीबत से।
बचाओ, बचाओ, बचाओ मुझे, बचाओ। मुझे बचा लो।
भाभी,
मैं आ गया हूं। मैं जानता था भाभी, ये हरामजादे कोई ना कोई गिरी हुई हरकत जरूर करेंगे, इसलिए घर छोड़ने के बावजूद मैं साये की तरह तुम्हारे पीछे था। देख लिया अपनी अच्छाइयों का अंजाम, अपनी चिता को अपनी आंखों के सामने जलते हुए देख लिया ना। इन आग की लपटों में जल रहा है एक बहू का त्याग, उसकी सेवा, उसकी तपस्या। भाभी, अब भी वक्त जाग जाओ और अपने इन आंसुओं को दहकते हुए अंगारों में बदल दो। अगर हम लोगों ने इन्हें माफ कर दिया और ये जालिम इसी तरह कह के लगाते रहे तो इस देश में कहीं ना कहीं कोई सीता, कोई सावित्री इसी तरह जलती रहेगी। हमें इन लोगों को सबक सिखाना होगा, वरना ये नारी जाति, ये समाज तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा, कभी नहीं।
तुम ठीक कहते हो अमर, ठीक कहते हो। आज तक मैं हर जुल्म चुपचाप सहती रही, लेकिन अब लेकिन अब मैं सीता से दुर्गा बनूंगी। एक एक से गिन गिन कर बदला लूंगी, किसी को नहीं छोड़ूंगी, किसी को नहीं।
Yes yes, it is about to start any moment.
क्यों भाई साहब, आठ बज गए, आप नीलामी की शुरुआत क्यों नहीं करते?
I am sorry madam, जब तक कलकत्ता की मशहूर करोड़पति मिस कामनी देवी यहाँ नहीं आ जाती, हम ये नीलामी शुरू नहीं कर सकते।
मेरी जवानी के झटके, करोड़पति हो या अरबपति, वक्त किसी का इंतजार नहीं करता।
हाँ, हम इंतजार नहीं करते।
प्लीज please शांत हो जाइए, चुप हो जाइए please.
Listen you ass, we are leaving, okay?
इंतजार नहीं करते, कब तक इंतजार करेंगे हम?
But I wish you all a very happy Christmas and a very happy New Year. मैं शुरुआत करता हूँ। लेडीज एंड जेंटलमैन, यही है वो हीरो का चमकता हुआ नायाब हार। हाँ तो सज्जनों, अपनी अपनी बोलियां बोलिए, बैट लगाइए, बोलिए बोलिए। नगद राम जी आप प्लीज I आई।
वो क्या ये हमारी मैडम कामनी देवी की आए बिना ऑक्शन स्टार्ट करने की तारी हिम्मत कैसे हुई खड़े खड़े?
ओ जी बात ऐसी है,
और जी बात क्या है?
ओ जी बात ऐसी जी,
और शट अप। हमारी मैडम वक्त के साथ नहीं चलती, वक्त हमारी मैडम के साथ चलता है।
ये जी
और जी क्या मुंडी घुमाओ, वो देखो हमारी मैडम आ रही है।
कितनी खूबसूरत है।
आओ जी,
पैसे वाली भी लगती है।
आओ जी आओ।
नगद राम जी।
हाँ जी।
क्या बात है?
और मैडम जी, आपकी मौजूदगी के बगैर इन लोगों ने ऑक्शन स्टार्ट करने की हिमाकत कर दी है।
ओह, इनसे पूछो ये सारे जेवरात की कीमत क्या है?
अपनी औकात बगोए।
अजी इन सब जेवरातों की कीमत सिर्फ पच्चीस लाख है।
हम तीस लाख देंगे।
बताओ।
मेरे पैंतीस लाख, पैंतालीस लाख,
चालीस, पचास लाख।
अब बोलो।
पचास लाख?
है, है,
हाँ तो हजरत पचास लाख एक, पचास लाख एक, पचास लाख एक,
है, बोलो।
बेटी, कितने पैसे होंगे इसके पास?
पचास लाख दो, पचास लाख दो, पचास लाख तीन।
नगद राम जी, पे हिम कैश और ये सारे ज्वेलरी कैलकाटा हाउस पहुंचा दो।
आ जाओ जी मैडम जी, हो जाएगा।
Welcome.
आइए जी ऑक्शनर साहब जी।
आइए।
Hello
Hello.
Excuse me miss Kamini Devi, मैं Prakash.
ओ excuse me mister butterfly, वो हमारी मैडम बगैर अपॉइंटमेंट किसी से बात नहीं करती भाया, समझ में आया? जाओ। आओ जी मैडम जी।
ये कामिनी देवी का चेहरा सीता जैसे नहीं लगता।
अरे ओ बहना, कहाँ जले हुए मुर्दों को झटके देकर जिंदा कर रही हो?
लेकिन
ओ मामी, हाँ? कहाँ वो चुड़ैल और कहाँ ये राजकुमार?
थी वो तो।
ए मिस्टर, ये बिजली है या बला, कुछ बता सकते हो?
हजूर, ये करोड़पति सेठ करोड़ी मल की इकलौती कुंवारी कन्या है। बिजनेस टूर के लिए आती है। इनकी कंपनी के शेयर खरीदने के लिए लोग बेचैन रहते हैं।
यार राकेश, हुस्न और दौलत का संगम पहली बार देखा है।
मेरी जवानी के झटके, इधर आ। हुस्न को भूल जा, इसकी दौलत के बारे में सोच। अगर ये पट गई तो वारे न्यारे हो जाएंगे, समझ गया ना मेरे रोमियो?
देखा सुधीर भैया, प्रकाश और राकेश बेताब है हमारे जाल में फंसने के लिए। अब आप भी उन पर ध्यान रखिएगा।
ओह, तू फिक्र ही ना कर भाई, मैं तेरे साथ हाँ, खड़े खड़े।
<laughs> That's it, man.
देख बच्चे, कितने बड़े बड़े बिजनेसमैन बैठे हैं।
देख भाया, जब तक हमारी मैडम के साथ तारी अपॉइंटमेंट फिक्स नहीं हो जाती।
Excuse me.
और चुप है, और तारे को नहीं, इसको बोल रहा हूँ। जब तक हमारी मैडम के साथ थारी अपॉइंटमेंट फिक्स नहीं हो जाती, मैं थारे को कंपनी के शेयर बेच नहीं सकता। और चुप है, और थारे को नहीं, इसको बोल रहा हूँ। देख भाया, नगद राम को बकवास सुनने की आदत नहीं है खड़े खड़े, समझा?
आप लोग कौन है और यहाँ क्या कर रहे हैं खड़े खड़े?
जी हाँ, हम कुछ बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और,
और इसी सिलसिले में हम कामनी देवी से मिलना चाहते हैं।
हाँ, मिलना चाहते हैं खड़े खड़े। वारे मेरे पागल भाया, ये शहर के सारे व्यापारी यहाँ पर कबड्डी खेलने आए हैं क्या? अरे ये भी मारी मैडम को मिलना चाहते हैं, मगर मारी मैडम बगैर अपॉइंटमेंट के किसी को मिलती नहीं है।
प्लीज आप
हाथ हटाओ। आप बोलो।
प्लीज आप जरा कुछ सोचिए ना।
सोचूं? चल सोचता हूँ। तुम्हारे बारे में सोच, मैं तारे बारे में सोचता हूँ।
मैं समझा नहीं।
अरे मेरे पागल भाया, मैं तो पब्लिक टेलीफोन हूँ, सिक्का डालो और बात कर लो खड़े खड़े।
आ, समझ गया नगद राम जी, मैं समझ गया।
नगद राम है, नगद काम है, लाओ। अब बोलो कितने रुपए लगाने हैं?
डेढ़ लाख।
अरे मोरे पागल भाया, डेढ़ लाख। अरे मारी मैडम के कुत्ते इतने रुपयों के बिस्किट महीने भर में खा जाते हैं खड़े खड़े।
क्या कुत्ते?
अबे हाँ कुत्ते कुत्ते।
I said get lost, you bloody fool. अपने आप को समझते क्या हो? तुम जैसे दो टके के आदमी तो मेरी जेब में पड़े रहते हैं। Get out! I said get out!
लेकिन मैडम, बाप रे बाप रे, राम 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 राम। दो लाख के शेयर खरीदने आया था और कहते हैं कि भेलपुरी की दुकान खोल लो।
देखो भाया, दो लाख रुपए वाले की तो खाट खड़ी कर दी मैडम ने खड़े खड़े। अगर आपको मैडम के साथ बिजनेस करना है तो इसका थोड़ा वजन बढ़ाओ, जाओ।
और वो
अभी आप इतनी देर से खड़े क्यों है? घर को जाओ, माल बढ़ाओ, घर को जाओ, लेके आओ, जाओ।
अच्छा जी।
जी क्या कहा आपने?
हाँ अच्छा जी, अब हम तो चलेंगे। अच्छा जी।
अच्छा जी।
अच्छा जी।
अच्छा जी।
अब हम तो चलेंगे। अच्छा जी।
कहाँ?
अपने घर।
जुल्म न कर, हे जुल्म न कर,
कल परसों फिर तुमसे मिलेंगे।
अच्छा जी।
ओ तेरी झांझर की इस छम छम से गीतों की मधुर बरसात हुई।
हम दोनों उसमें भी गए, ये एक अनोखी बात हुई।
ये दोष है तेरे काजल का, दिन डूब गया और रात हुई।
हाँ रात हुई, देखो रात हुई।
सुनती जा तू प्रेम कहानी,
हो गई है ये बात पुरानी।
देख रात है बड़ी तूफानी,
मैं नहीं डरती दिल पर जानी।
रात हो गई तारे खिलेंगे, प्यार करेंगे, गले मिलेंगे।
अरे अरे कोई देख लेगा।
देखने दो, रुक जाओ ना।
कल परसों फिर तुमसे मिलेंगे।
अच्छा जी,
अच्छा जी।
चेहरे पे पसीने की बूंदें, जैसे धूप में सावन की झड़ियां।
है तेरी जवानी का जो लग गई तुझको हथकड़ियाँ।
हाँ हाँ हथकड़ियाँ, देखो हथकड़ियाँ।
ये प्रेमी है सीधा सादा,
तंग करो ना मुझको ज्यादा,
ख्वाब में आना कर जा वादा,
दुनिया वालों की है बाधा।
दुनिया वाले क्या कर लेंगे, देख के हमको खूब जलेंगे।
जाने भी दो ना प्लीज, डर लगता है।
हाय।
कल परसों फिर तुमसे मिलेंगे।
अच्छा जी,
अच्छा जी,
अच्छा जी, अच्छा जी, अच्छा जी।
मान जाइए ना वकील साहब, प्लीज।
हाँ वकील साहब रख लीजिए ना।
हाँ, हाँ।
प्लीज।
देखिए, आप मुझे रिश्वत देकर सीता देवी की वसीयत प्रकाश बाबू के नाम ट्रांसफर नहीं करा सकती।
हाँ? हाँ?
I am sorry.
अरे
अब कहाँ से आएंगे इतने पैसे? कैसे कुछ करेंगे कामनी देवी को?
कहीं वो भी हमारे हाथ से निकल न जाए। ये वो राकेश भी अब तक आया नहीं।
तुम सब भूखे हो, नंगे हो, चोर हो, बेईमान हो, करके हो। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये सेठ दलीचंद कह रहा है।
हाँ।
मार्केट में हम लोगों की रेपुटेशन इतनी खराब है कि लोग हमें झटके में झटके दे रहे हैं। कोई हमें फूटी कौड़ी उधार देने को तैयार नहीं है। तो अब क्या होगा?
हाँ।
एक आइडिया है।
क्या?
बहना, तू अपने ये सारे कंगन निकाल और तिजोरी में रखे हुए सारे जेवर निकाल।
हाँ? आ, ये क्या? नहीं नहीं, मैं पहले से तुम्हारे लिए डेढ़ लाख के जेवर बेच चुकी हूँ।
अरे डेढ़ लाख? अरे तुम्हारे वो डेढ़ लाख तो झटके खा कर वापस आ गए। इतने पैसों के तो बिस्किट खा जाते हैं कामनी देवी के कुत्ते हर महीने। अरे तुम्हारे ये गहने बेचकर मैं पांच लाख खड़े करूंगा, तब कोई बात बनेगी।
अरे मम्मी दे दो ना ये गहने, इनसे मेरी जिंदगी बन जाएगी।
ले बाबा ले ले।
ला।
मिलो जी मैडम जी, ये मिस्टर राकेश है।
नमस्ते जी मैडम जी।
और जमो यार, और ये मिस्टर प्रकाश एक छोटी सी मिल के मालिक है।
आई सी। क्या मिल बेचना है?
जी नहीं, नहीं,
आपके साथ बिजनेस में कुछ पैसे लगाना चाहते हैं।
ओह, कितना रकम है आपके पास?
पांच लाख।
बस सिर्फ पांच लाख? तुमने तो कहा कि ये मिल मालिक है।
और जी बात ये है,
आप ठीक कहती हैं, लेकिन वो मिल इनकी स्वर्गवासी पत्नी के नाम है।
स्वर्गवासी पत्नी? Oh so sad. You are so smart, handsome, young. इतनी कम उम्र में आपके साथ इतनी बड़ी ट्रेजेडी हो गई।
उनकी याद मत दिलाइए प्लीज, वरना मैं अपने आंसू रोक नहीं पाऊंगा।
लगता है आप उसे बहुत चाहते थे।
चाहते थे? कामनी देवी जी, हम आपको क्या बताएं, क्या लड़की थी वो, क्या लड़की थी वो।
हम सब उसे पलकों पर बिठा कर रखते थे, पलकों पर बिठा कर रखते थे। जिस दिन उसकी चिता जली थी ना, हमारा तो कलेजा फट गया था, कलेजा फट गया। मैडम जी उस दिन जब रो रहे, आज तक हमारे आंसू नहीं थमे।
आंसू संभाल ले भाया, आगे जरूरत पड़ेगी।
ओह, so sad mister Prakash. Nagad Ram ji.
हाँ जी मैडम जी।
ये लोग दिल के बहुत अच्छे हैं, इनके बारे में कुछ सोचो।
अरे सोचना क्या है मैडम, मैं तो इनके लिए कुछ ऐसा सोचूंगा कि इन लोग भी सोचते रह जाएंगे कि नगद राम ने क्या सोचा है। अब तुम लोग सोच क्या रहे हो? अरे मैडम तारी कहानी सुन के इमोशनल फुल हो गई है यार। हमारा मतलब है कि फुल ऑफ इमोशन हो गई है। ला सारे पैसे मैं कुएं में डाल दूं। हमारा मतलब है कि मैडम की आसाम वाले तेल की कुएं वाली कंपनी में डाल दूं। समझो कि नहीं समझो?
समझ गया।
अगर तुम लोग समझ गए हो तो अभी तक गए क्यों नहीं हो? अभी तू इतनी देर से खड़ा क्यों है? काम हो गया ना, घर को जा। काम हो गया ना, घर को जा। जा।
देखा?
वाह मामू वाह, कामनी और नगदराम को हमने हिला के रख दिया।
अरे बच्चे, इस दौलत वाली को पटाने के लिए तो मैं इसका कुत्ता बन के पूंछ हिलाता रहूं।
एक्टिंग तो मेरे साथ भी की, वादा हमसे और इरादा कुछ और।
अरे ओ पुरानी जवानी के नए झटके, चल फुट यहाँ से। और सुन, आइंदा अगर बिल्ली की तरह मेरा रास्ता काटने की कोशिश की तो ऐसा झटका दूंगा कि जिंदगी भर याद रखेगी, समझी? आजा प्रकाश,
चल राकेश भूल उसे।
Welcome मेरी जवानी के झटके। जाने से पहले एक किस दे दो। Come on, give me a kiss baby, come here, come here, hey hey, come on.
डार्लिंग डार्लिंग, वही चिपकन चिपकी वाली जोड़ी। <laughs> वो
ये भी क्या करता है, अपना भोपू बजाना, भौ भौ।
ए, क्या एक दूसरे के आंख में देख रहे हैं। साला रुस्तम का रास्ता रोकने की आज तक किसी ने हिम्मत नहीं की है। ए, ये सड़क है या जंग का मैदान? एक उल्टे हाथ की पड़ जाएगी ना तो बत्ती से बाहर निकल आएगी।
गलती हो गई बाबा जी।
एक तो गलती करता है, ऊपर से आवाज करता है, माफी मांग।
माफी नहीं मांगूंगा तो क्या कर लोगे?
क्या कर लोगे? अरे दिखता नहीं है, हमारा पांच शेर हमारे साथ में है और अक्खा मोहल्ला इनको पांच पांडव बोलता है और मैं पांच पांडवों का बाप हूँ, समझ लो मैं क्या होएगा। वो तो मरियल टट्टू था जो भाग गया, अभी तुम्हारा पाला रुस्तम से पड़ा है। सड़क पर गुंडागिरी करके छोकरे के साथ टाइला करता है। अरे अक्खा भिंडी बाजार, चीरा बाजार, दाना बाजार, लुंगी बाजार, नल बाजार, यहाँ तक के चोर बाजार का गुंडा लोग हमारे नाम से कांपता है थर थर। ये हमारे दिलनवाज को देखो, इसके पीछे मोहल्ले के सारे गुंडे लोग पड़ गए थे। ये डालेंगे अच्छे ने हमने एक एक को मार के कैसा भगाया था। <laughs>
समय चुप रहो ने, बहुत बोलिया करे।
तुम भी क्या, क्यों ऐसे पहलवान से पिटना चाहते हो? बाबा जी इनकी गलती माफ कर दो।
माफ कर दो साला, ऐसे गुंडे लोगों को तो कभी माफ नहीं करना चाहिए। लेकिन क्या है दिए कि तुम बोलती हो ना तो हमारा थोड़ा मजबूरी है, माफ कर दिया। <laughs> लेकिन दिए हमारा बात तो सुनो, ग्यारहवीं में आओ।
लाइन मार रहा हूँ, संभाल लो इसको।
दियर का बच्चा पांच पांच बच्चों का बाप हो गया, फिर भी छोकरी का पीठ पे हाथ फिराना नहीं छोड़ा। शर्म नहीं आता? चल।
अरे चुप यार, इस गुंडे को समझाना नहीं तो इसका हाथ मोड़ के, दांत तोड़ के, सर फोड़ के म्युनिसिपालिटी के कचरे के डब्बे के अंदर डाल देगा, समझा करे? तुम क्या समझता है? अरे तुम काय को आता है? बात कर दिया ना, तुम जाओ ना, हमारा हमारा काम करता है, तुम तुम्हारा काम करो। अरे अरे चुप, अरे देखना है तो देखो, हमको कोई वांदा नहीं है। साले क्या बच्चा लोग है, कभी आंख दिखाता है, कभी ताली बजाता है। चल ऊपर बैठ, एक्सीलेटर दबा, भोपू हाथ में ले।
हाय, कितना खूबसूरत मकान है। अरे वाह।
वाह वाह कामिनी देवी जी, धनबाद हमारे जो आपके दर्शन हो गए। है ना बेटी, कितना सुंदर है आपका प्राइवेट चेम्बर, है ना बेटी?
हाँ मामा।
अरे यहाँ आकर तो आपने हमारे शहर की रौनक बढ़ाई है, है ना बेटी?
वो तो बढ़ाई दी है, मगर आप कौन है?
जी, आप जिनसे मिल चुके हैं उस प्रकाश की मैं बहन हूँ, शोभा, और ये है मेरी मम्मी शांति देवी।
हाँ
ओ वाह जी वाह जी वाह, शांति देवी जी, हमने आपकी बड़ी तारीफ सुनी है।
हाँ
सुना आप जहाँ चली जाती हैं वहाँ शांति शांति हो जाती है।
हाँ,
आपका बेटा कर रहा था जमो, और हमारा मतलब है कि बैठो, ये सोफा हमने बैठने के लिए बनाया है।
अच्छा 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 अच्छा,
अरे जमो, आप घबरा क्यों रही है, बैठो।
हाँ हाँ बैठो बैठो। कामिनी देवी जी, मैं यहाँ के भारतीय महिला समाज की प्रेसिडेंट हूँ। हमने आपके सम्मान में एक सभा का आयोजन किया है। मैं चाहती हूँ कि आप अपने चरण स्पर्श से हमें अनुग्रहित करें और कोई अच्छा सा भाषण दे।
ओ जी नहीं जी, ऐसी फालतू मीटिंग के लिए मैडम के पास टाइम नहीं है।
कामिनी देवी जी प्लीज।
और जी ये प्लीज क्या होता है? मैडम को बुक करना is not easy, she is very busy.
नगद राम जी, सारे अपॉइंटमेंट कैंसिल कर दो, लेडीज फर्स्ट, समझे? लेकिन शांति देवी, हम वहाँ किस विषय पर भाषण देंगे?
विषय है ससुराल में बहू का सम्मान।
बहू का सम्मान, वो भी ससुराल में। अजी इस विषय में तो हमारी मैडम को ए बी सी डी भी नहीं मालूम। क्यों जी? आपका इस विषय में कोई अनुभव हो तो आप बताइए खड़े खड़े।
जी जी वो वो मैं क्या,
ये क्या बताएगी बेचारी, ये तो खुद ससुराल छोड़कर मेरे साथ रहती है।
क्यों, पति के साथ कोई लफड़ा हो गया क्या?
लफड़ा? हाँ, कैसा लफड़ा?
अजी वही जो होता है।
नगद राम जी, ये समाज की इज्जतदार महिलाएं हैं, इनसे इज्जत से पेश आओ।
सॉरी जी,
आप लोग जाइए, हम सभा में जरूर आएंगे।
Thank you.
I am grateful.
I know that you are a great fool.
हाँ,
I mean you. Bye bye, all the best.
bye. चलो, मैं इनसे अनुरोध करती हूँ कि इस सभा में वो अपने अनमोल शब्दों की रोशनी बिखेरे।
दुनिया कहती है कि हमारे देश की नारी ने बहुत तरक्की कर ली है, लेकिन आज भी हमारे समाज में लड़कियों को दहेज के तराजू पर तोला जाता है। एक गरीब लड़की चाहे कितनी भी खूबसूरत, सुशील और गुणी हो, बिना दहेज के उसे बड़े घर की बहू बनने का कोई अधिकार नहीं।
कहीं ये हमें ताने तो नहीं मार रही है?
लेकिन धन्य है शांति देवी जैसी औरत, जिन्होंने एक गरीब स्कूल मास्टर की पोती को अपनी बहू बनाकर समाज को एक नसीहत दी है।
ये तो हमारी तारीफ कर रही है।
हाँ, लेकिन गरीब बहू के नसीब में अमीर सास का सुख नहीं लिखा हो तो बेचारी सास क्या करे। हमने सुना है कि शांति देवी अपनी बहू से बहुत प्यार करती थी। हाँ, लेकिन हमारे यहाँ बहुओं को जलकर मरने का बहुत शौक है। जरा सा मौका मिलना चाहिए, बस भागकर आग से लिपट जाती है। हम ये नहीं कहते कि आपने अपनी बहू को जलाकर मार डाला। जब बहू खुद हादसे का शिकार हो गई तो बेचारी शांति देवी क्या करे। कहने वाले तो बहुत कुछ कहते हैं, मगर दुनिया वालों की जुबान को कौन रोक सकता है। मेरी प्यारी बहनों, ऐसी औरतें नारी जाति के माथे पर कलंक है, अभिशाप है, चाहे वो कोई ननंद हो या सास। हमारा आपके लिए यही पैगाम है कि हमें ऐसे हादसों को रोकना होगा और ऐसी हरकतें करने वाली औरतों का मुंह काला करके जूते मार मार के देश से बाहर निकालना होगा।
इसे कहते हैं पैसों के झटके।
क्यों भाई, आप पहले कभी पैसे नहीं देखे क्या? और पूरे दस लाख है।
दस लाख?
खड़े हो गए, खड़े खड़े। और जी पांच लाख तुम्हारे और पांच लाख मुनाफे के।
Thank you.
अरे हंस क्या रहे हो, सारे के सारे तुम्हारे। या मैंने तारे को कहा था ना कि तारी और मैडम की कुंडली बहुत फिट होती है। तुम लोगों ने तेल के कुएं में पांच लाख की पूंजी डाली और मैंने तेल के कुएं से पांच लाख का मुनाफा निकाल लिया। बांट लो।
Thank you, thank you
आज बांट लो।
नगद राम जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
अबे शुक्रिया की घाट खड़ी कर दी खड़े खड़े। अबे पब्लिक टेलीफोन के बारे में भी तो सोच।
समझ गया, ये लीजिए, ये लीजिए।
ओए आजकल ठंडी में फोन नहीं लगते, फिर ये तो चवन्नी है। ये चवन्नी की अठन्नी हुई, ये बारह हुए, ये एक रुपया हो गया। जा चल जा,
चल प्रकाश, अच्छा जी,
जा जा जा। अच्छा जी। और सुनो, इससे पहले कि मैडम की मूड की कुंडली उल्टी घूम जाए, अगर कोई और भी काम करवाना हो, कोई भी कोई भी, तो इस नगद राम को फोन खड़का देना।
अभी तुम लोग इतनी देर से खड़े क्यों हो? माल कमाओ, माल जमाओ, पैसे लाओ, पैसे लाओ, जाओ।
अमर, ये क्या खेल है तुम्हारा? मेरे समझ में तो कुछ नहीं आ रहा। घर के पांच लाख रुपए उठाकर उन्हें दे दिए,
भाभी, पैसे वाला समझकर हमें अपने जाल में फंसने के लिए उस दिन उन लोगों ने पांच लाख रुपए का चारा फेंका था। पांच लाख रुपए का झूठा मुनाफा देकर आज मैंने उन्हीं के फार्मूले से उन्हें अपने शीशे में उतारने का एक नया प्लान बनाया है।
मगर दोबारा उन्होंने पैसे नहीं लगाए तो?
अरे कैसे नहीं लगाएंगे भाभी, मेरे पैसे नहीं चुंबक है चुंबक, जो उन्हें खींच के ले आएंगे।
मैं अपने दोस्तों के लिए एक शानदार पार्टी रखूंगा फाइव स्टार होटल के अंदर और एक ब्यूटीफुल मर्सिडीज खरीदूंगा। ये
अरे तेरी मर्सिडीज गई भाड़ में। पहले मैं अपने गहने छुड़ाऊंगी, थोड़े नए खरीदूंगी और कुछ साथ में साड़ियाँ भी।
बेवकूफ हो तुम लोग।
अरे
लालची हो और पागल भी। थोड़े से पैसे का देखे लगी जबान की लात झटके खाने।
तो क्या करें, जब से वो कलमुही सीता जलकर मरी है तब से सारे माल पर कोर्ट का कब्जा पड़ा है। अरे कितने दिनों के बाद तो इतने रुपए देखने मिले हैं।
ये पैसे तो सोने के अंडे देने वाली मुर्गी के थोड़े से अंडे हैं।
हाँ?
अबे लल्लू, उस मुर्गी के बारे में सोच जिसने ये सोने के अंडे दिए हैं। ये सारा माल उठा, कामिनी के लिए खूबसूरत सा तोहफा खरीद, धीरे धीरे उस परी के दिल पे जादू चला, तो फिर देखना कैसे खुशियां इस घर में झटके देती फिरती हैं।
ऐसा क्या, फिर देखना अब मैं उसे किस तरह अपने सांचे में डालता हूँ। नमस्ते। नमस्कार।
देखो देखो नीचे आ गया, नीचे आ गया। अब मेरी बात मानो, सिर्फ एक बार बात तो मानो, अरे बात तो मानो, वो जाओ।
ओ हेल्प, कोई है? टेबल के पास मेरे जूते लाओ।
ओ, जूते? ओ।
अरे अरे आप नहीं।
ओ, कोई बात नहीं, it's alright. Kamini ji आपके पाँव दीजिए।
नहीं नहीं, ये आप क्या कर रहे हैं? उफ, सारे नौकर कहाँ मर गए?
ऐसी क्या बात है, आप मुझे भी अपना गुलाम समझिए ना। आपके लिए ये मामूली सा तोहफा।
ओह ब्यूटीफुल।
आपसे ज्यादा नहीं।
अच्छा।
और जी कमाल हो जाए, आपके जैसा जीवन साथी जिसकी जिंदगी में आ जाए उसके जिंदगी के तो पौ बारह हो जाए। अति सुंदर, अति सुंदर।
नगद राम जी, अगर आपकी इजाजत हो तो मैं कामनी जी को डिनर के लिए इनवाइट करना चाहता हूँ।
सॉरी, मैं कहीं नहीं जाती।
प्लीज कामनी जी प्लीज।
और मैडम इसका दिल रख लीजिए, इसका दिल टेनिस बॉल की तरह है, एक बार टूट गया तो जुड़ नहीं पाएगा।
लेकिन मेरे सारे अपॉइंटमेंट।
ओ मैडम, थारी जिंदगी की सबसे जरूरी अपॉइंटमेंट तो ये है। और प्रकाश जी, आप खाने की तैयारियां करो, मैडम थारा घर खाने आ रही है।
Oh thank you Kamini ji, thank you.
Okay,
you are too good, too good. Oh you are three good, three good. आपका मैं बहुत बड़ा फैन हूँ। Thank you.
अभी तू इतनी देर से खड़ा क्यों है? जल्दी जा और जल्दी जा। क्या बात है भाभी?
उनसे मेरे जूते उठवाकर तुमने अच्छा नहीं किया।
वाह भाभी वाह, और तुमने जो उसके जूते उठाए थे वो तुमने अच्छा किया था। मैं जानता हूँ भाभी कि तुम्हारी भावनाओं को ठेस पहुंची, मगर मेरे लिए ये जानना बहुत जरूरी था कि वो तुम्हारे जूते उठाता या नहीं उठाता, क्योंकि मर्द जब औरत के नाज उठाते उठाते उसके जूते उठाने लगे तो समझो कि उस पर अपना सब कुछ कुर्बान कर सकता है। आज मुझे यकीन हो गया है कि मेरा तीर निशाने पर बैठेगा। तुम देखना भाभी, मैं इन सबको कैसे एक एक करके तुम्हारे कदमों पर लाकर फेंकता हूँ।
आइए आइए आइए,
welcome welcome.
वो आए घर हमारे, ये तो सबने देखा। उनके आने के बाद चरागों की रोशनी बढ़ गई।
आइए पधारिए कामिनी देवी जी, आइए। अरे आपके पाँव क्या पड़े, या हमारा घर तो पवित्र हो गया। अरे मेरा ये प्रकाश तो आपके नाम की माला जपते थकता ही नहीं।
Oh, no air condition, it's very hot.
Oh, I'm sorry.
मैं बहुत थक गई हूँ।
आप बैठिए ना, बैठिए ना, प्लीज बैठिए ना,
बैठिए। तो आप थक गए।
हटो जरा, हटो सामने पंखा मारने दो।
एसी को भी आज ही खराब होना था।
अरे दर्द हो रहा है, अरे कोई पानी लाओ, अरे कोई है?
प्लीज रिलैक्स रिलैक्स।
अरे जूस लाओ, जल्दी लाओ, पानी जल्दी लाओ,
अरे जूस लाओ, जा जल्दी।
कामिनी जी को परेशान मत करो।
क्यों जी सच कहा या झूठ कहा, क्यों जी सच कहा या झूठ कहा? तूने सच कहा, हाँ जी सच कहा, तूने सच कहा, हाँ जी सच कहा।
लड़की गरीब की घर जो आए, सासू नाक चढ़ाए, माल खजाना साथ जो लाए, ससुरी सर पे बिठाए। यूं नारी है एक खिलौना, माटी मोल बिके क्यों सोना, माटी मोल बिके क्यों सोना। एक जगह तुम देख लो यारो, एक जगह तुम देख लो यारो, कैसी ये धूप और छैया, नाच न जाए रुपैया। क्यों जी सच कहा या झूठ कहा, क्यों जी सच कहा या झूठ कहा। तूने सच कहा, हाँ जी सच कहा, तूने सच कहा, हाँ जी सच कहा। रोज दहेज के होवे झगड़े, जलते हैं नारी के कपड़े, रपट करो तो दारोगा अकड़े, मुजरिम को कौन पकड़े। बाप पते की कहे दीवाना, आज नहीं है वो जमाना, आज नहीं है वो जमाना। एक पलड़े में नारी बैठे, एक पलड़े में नारी बैठे, और दूजे में रुपैया, नाच न जाए रुपैया। क्यों जी सच कहा या झूठ कहा, क्यों जी सच कहा या झूठ कहा। तूने सच कहा, हाँ जी सच कहा, तूने सच कहा, हाँ जी सच कहा।
तक धिना धिन ताता थैया, धिना धिन ताता थैया। अरे सुन मेरे बंधु सुन मेरे भैया, सुन मेरे बंधु सुन मेरे भैया, नाच नचाए रुपैया, नाच नचाए रुपैया। क्यों जी सच कहा या झूठ कहा, क्यों जी सच कहा या झूठ कहा? तूने सच कहा, हाँ जी सच कहा, तूने सच कहा, हाँ जी सच कहा।
हाय हाय, अबे चल अभी निकल यहाँ से, Get out! पता नहीं कहां से आमरा देने मुझे परेशानी के झटके।
अबे ओए, ये मेरे चाचा का घर है, तेरे बाप का नहीं। वो तो मुझे खबर मिली कि मेरी होने वाली भाभी जी आई है, इसलिए मैं मिलने के लिए चला आया। भाभी जी हाय।
हाय।
भाभी जी इन लोगों से बच के रहना, इन लोग बहुत प्यार करते हैं इससे।
तू अभी चल यहाँ से।
चल तू मुझे बाहर तक छोड़ के आ, गेट तक, गेट तक। चल तो।
मैं अभी आया मेहमान को।
Very interesting person. Anyway, अब तो यहाँ बार बार आने को जी चाहता है। अच्छा मैं चलती हूँ।
अरे लेकिन ये खाना।
Some other time.
Please Kamini ji, let's go.
Okay.
पता नहीं कहां से हमारा खामा खामे देने झटके।
अरे शुक्र है भगवान का कि कामिनी बहुत खुश होकर प्रकाश का साथ लेकर चली गई, वरना उस कलमों ने तो सारे किए कराए पर झाड़ू फेर दिया था।
अच्छा,
वो वो कमीना कबाब में हड्डी बने, इससे पहले तो प्रकाश और कामिनी की शादी का चक्कर चला ही डाल।
अरे हाँ,
चक्कर तो अब मैं चलाऊंगी राकेश।
बीती हुई जवानी के झटके, तेरी यहाँ आने की हिम्मत कैसे हुई है? सीधी तरह से जाती है, धक्के मार के निकाल दूं।
मेरा नाम सोनिया है, सीता नहीं, जिसे तुम लोगों ने जलाकर मार दिया था। मुझे कोई हाथ लगाकर तो देखे, पूरे खानदान को चक्की पिसवा दूंगी।
तेरी ये हिम्मत।
आगे मत बढ़ना।
<laughs> अरे मेरी शोला जवानी, मैं तो मजाक कर रहा था। <laughs> तुम्हें तो मालूम है मेरी मजाक करने की आदत है। मैं तो पहले से ही मेरी प्यारी बहनों को कह रहा था कि प्रकाश की शादी होगी तो सोनिया के साथ होगी। हरामजादी हमसे पंगा। मेरे जुर्म के वो सबूत जो मुझे फांसी के फंदे तक पहुंचा सकते हैं, उन्हें मैं हमेशा मिटा देता हूँ, चाहे वो सीता हो या सोनिया।
ओ ये क्या है?
आपके लिए मिठाई लाया हूँ। <laughs>
मिठाई, यानी कि सेठ नगद राम को मिठाई का मस्का। ओ मतलब की बात कर भाया।
नगद राम जी, हमारा प्रकाश आपकी मैडम के साथ शादी करना चाहता है।
शादी? अरे तूने भंग तो नहीं खा रखी? अरे कट्टे तारो प्रकाश, कट्टे मारी मैडम। अरे धोती को पल्लो भिगो के मारूंगा। तूने सोचा कैसे, सोचा कैसे, तूने सोचा कैसे?
सोचिए ना प्लीज, सोचिए ना।
मैं सोचूं? ठीक है मैं सोचता हूँ। तू हमारे बारे में सोच, मैं थारे बारे में सोचता हूँ।
मैं समझा नहीं।
अरे मैं तो पब्लिक टेलीफोन हूँ।
समझ गया समझ गया।
बात अब देख कैसे लाइटनिंग गॉल लगाता हूँ। अट्ठे मैडम के बाप की हांगकांग वाली फैक्ट्री में प्रकाश का माल लगवाते हैं, उन दोनों की हो जाएगी पार्टनरशिप।
फिर
मैं तेरी करवा दूंगा मैडम के फादर के साथ फ्रेंडशिप। फिर, फिर हम दोनों मिलकर मैडम के फादर को पटाकर मैडम से प्रकाश की करवा देंगे लाइफ पार्टनरशिप।
अरे वाह वाह वाह, क्या अकल के झटके हैं।
वो अकल वहां नहीं होती है, यहाँ होती है।
नगद राम जी।
बोलो जी।
कितना माल लग जाएगा?
पचास लाख।
पचास लाख? इतना पैसा हम लोग कहाँ से लाएंगे?
बंगला है ना, उसको गिरवी रखवा दो, चंद दिनों की तो बात है।
लेकिन वो तो प्रकाश की माँ के नाम है।
वो तो माँ के अपने बेटे के फ्यूचर के लिए इतना भी नहीं कर सकती।
शायद कर दे, लेकिन इतनी रकम इतनी जल्दी हमें देगा कौन?
अरे मैं हूँ ना, मैं तारे को दूंगा पैसा। बंगले के पेपर रख जा और रोकड़ा ले जा, जा।
अरे मेरी प्यारी बहना, ये की ना झटके वाली बात। चल बेटे चल,
let's go.
Sita की आवाज।
मम्मी, रात बहुत हो चुकी है, मैंने तो नींद की गोली खा ली है, तू भी गोली खाकर सो जा।
ये आवाज कैसी? हाँ?
सासू जी,
मिलने में आई सासू जी तुमसे नाता नहीं तोड़ूंगी, अब लाख मुझसे पीछा छुड़ा ले तुझको न मैं छोड़ूंगी। काली अमावस की रातें करनी है मीठी मीठी बातें, काली अमावस की रातें रातें करनी है मीठी मीठी बातें। तेरे जुल्मों सितम का मैं हिसाब करने आई हूँ, सास भी कभी बहू होती है, तुझको बताने आई हूँ। ओ बहनों, ए लोगों, देखो देखो, लोमड़ी चल तो गई शैतानी चाल। अरे गरीब मुर्गी को हलाल करके चैन से क्या सो पाएगी? अरे कभी न कभी तो इसे भी कोई शेरनी मिल जाएगी। तूने हमारी कदर ही न जानी, सदियों से मैं हूँ तेरी दीवानी। मैं प्रेत लोक से आई हूँ तुझे साथ ले चलूंगी, तेरी कसम अब मैं वहीं तेरे साथ ही रहूंगी। मैं प्रेत लोक से आई हूँ तुझे साथ ले चलूंगी, तेरी कसम अब मैं वहीं तेरे साथ ही रहूंगी। तूने खूब सताया मुझको, मैं तुझे सताऊंगी, मेहंदी की जगह हाथों में तेरा खून रचाऊंगी। अब लाख मुझसे पीछा छुड़ा ले, तुझको न मैं छोड़ूंगी। काली अमावस की रातें करनी है मीठी मीठी बातें, ओ काली अमावस की रातें करनी है मीठी मीठी बातें।
अपने घर में आग लगा के मेरा घर भी जलाया। वाह रे मेरी रानी, तूने क्या घर फूंक तमाशा दिखलाया। अरे भूतनाथ की उल्टी बानी, बरसे आग भीगे पानी। समझी मेरी लल्लो, चमक छल्लो, दुश्मन मेरी जान की। ख्वाबों को मेरे चूर किया तूने, मेरे पति से दूर किया तूने। पाताल में भी जाकर छुपेगी तो ढूंढ लाऊंगी मैं, शबनम थी अब मैं शोला बनूंगी तुझको जलाऊंगी मैं। पाताल में भी जाकर छुपेगी तो ढूंढ लाऊंगी मैं, शबनम थी अब मैं शोला बनूंगी तुझको जलाऊंगी मैं। एक रोज घड़ा पापों का टूट ही जाता है, अरे ऊंट पहाड़ों के नीचे ही आता है। अब लाख मुझसे पीछा छुड़ा ले, तुझको न मैं छोड़ूंगी। काली अमावस की रातें, करनी है मीठी मीठी बातें। ओ काली अमावस की रातें रातें, करनी है मीठी मीठी बातें।
तू बनी है उलझन ओ बहना मेरी, ऐ घर की दुश्मन ओ चाची मेरी, ओ चाची ओ बहना ओ चाची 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 चाची, सुन ले चाची हमारी, आई बहू की सवारी, राज बहू अब करेगी एक न चलेगी तुम्हारी। थाम ले उसकी बैया तू पड़ जा उसके पैया तू, थाम ले उसकी बैया तू पड़ जा उसके पैया तू, अब लाख उनसे पीछा छुड़ा ले, तुझको न वो छोड़ेगी। अरे नाचो अरे झूमो अरे नाचो रे नाचो रे नाचो रे नाचो रे झूमो रे झूमो रे झूमो रे झूमो रे।
अरे नाचो रे झूमो, अरे झूमो रे नाचो, अरे नाचो, अरे झूमो, अरे नाचो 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 नाचो, अरे चिकरी नाचो चिकरी माखो नाचो नाचो झूमो झूमो नाचो।
नगदराम जी ने मेरे घर पर कब्जा करने के लिए कोर्ट का हुक्मनामा भेजा है।
हम्म, उनसे जाकर बात करते हैं।
हाँ जाओ।
प्रकाश,
शांति देवी, कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक बंगला खाली कीजिए।
एक मिनट एक मिनट सुनो राकेश, मुझे तुमसे सीता भाभी की मौत के बारे में कुछ पूछताछ करनी है।
We have to go somewhere.
हाँ ठीक है, तुम जा सकते हो, ये नहीं।
हाँ?
और
अरे लेकिन सुधीर सुनो तो
मगर साहब, मुझसे क्या पूछना है? कमाल है।
क्विक क्विक,
तो क्या बोल रहा भाया खड़े खड़े? हमने क्या दुनिया का ठेका ले रखा है?
सुनिए
और नगद राम को दिमाग चटाने की आदत नहीं है, छड़ फोन।
नगदराम जी, वो नोटिस आपने भेजा है?
नहीं तो क्या मेरे बाप ने भेजा है आसमान से खड़े खड़े?
लेकिन क्यों?
कर लो बात, अपने पैसे वसूल करने के लिए यार।
लेकिन कामनी कहाँ है?
वो तो दुनिया के दौरे पे गई है।
तो आएगी कब?
और मालिकों का भी कोई मालिक होता है, उनकी मर्जी आवे ना आवे वही रह जावे। और तू जा भाया जा, नगद राम को मुफ्त में दिमाग चटाने की आदत नहीं है।
लेकिन आपने तो।
चल मोरे भाया, खा ले घी की रोटी।
ऐसा मत कीजिए प्लीज प्लीज भाई साहब, मुझे मेरे घर से मत निकालिए। मैं मैं कहाँ जाऊंगी?
I am sorry Shanti Devi, हम मजबूर हैं।
लेकिन
चलो।
रिक्शा रिक्शा जल्दी चलो।
अरे शोभा कहाँ जा रही है? ठहर, मैं भी चलती हूँ तेरे साथ।
मामी, तुम कहाँ चलोगी मेरे साथ?
हाँ हाँ
इतने बड़े बंगले में रहने वाली एक पुलिस ऑफिसर के एक छोटे से क्वार्टर में कैसे रह पाओगी?
अरे शोभा,
मेरी मानो तो तुम कोई दूसरा अच्छा सा इंतजाम कर लो अपने रहने के लिए।
शोभा, अरे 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 सुन तो शोभा, अरे शोभा।
चलो रिक्शा, जल्दी चलो।
इन्हें अंदर ले आओ।
मेहरबानी करके आप नोटिस वापस ले लीजिए, वरना हम बर्बाद हो जाएंगे, हम लोग तबाह हो जाएंगे, तबाह हो जाएंगे।
और तू जा यहाँ से यार, दिमाग चाट रहा है। नौकरों को बुलाऊं?
You cheat, धोखेबाज, हमें बर्बाद करके अब नाटक करने चला है। मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा।
प्रकाश, अमर, तूने अपनी देवी जैसी पत्नी को ठुकराया, देवर भाभी के पवित्र रिश्ते को तूने बदनाम किया। प्रकाश, नारी की कोख से जन्म लेने वाला जब नारी को बेइज्जत करता है तो उससे सजा देना बहुत जरूरी हो जाता है। मैं चाहता तो इस रिवॉल्वर की एक एक गोली तुम्हारे सीने में उतार देता, मगर इस रिवॉल्वर और तुम्हारे बीच किसी के अरमान दीवार बनकर खड़े हैं। जब तक तुम दर बदर की ठोकरें नहीं खाओगे तुम्हें पता नहीं चलेगा कि घर क्या होता है और पत्नी क्या होती है, भाई क्या होता है और तबाही क्या होती है। बहादुर, राम सिंह, उठा के बाहर फेंक दो इसे।
अमर, अमर ये बात ठीक नहीं है, अमर ये ठीक नहीं है, मैं बर्बाद हो जाऊंगा, मैं सड़क पर आ जाऊंगा, मुझ पर दया करो, मुझ पर दया करो।
अमर, ये क्या किया तुमने? वो लोग फुटपाथ पर आ जाएंगे।
फुटपाथ पर आकर ही इंसान को अपनी औकात का पता लगता है। भूल गई तुम कितना अत्याचार किया था इन लोगों ने तुम पर?
लेकिन अमर, मुझे जाना ही होगा।
भाभी तुम्हें मेरी कसम, प्लीज भाभी, ये मेरी आखिरी चाल मुझे चलने दो। मुझे पूरा विश्वास है इसके बाद ये लोग सही रास्ते पर आ जाएंगे। तूने अपनी देवी जैसी पत्नी को ठुकराया, देवर भाभी के पवित्र रिश्ते को तूने बदनाम किया। प्रकाश, नारी की कोख से जन्म लेने वाला जब नारी को बेइज्जत करता है तो उससे सजा देना बहुत जरूरी हो जाता है। जब तक तुम दर बदर की ठोकरें नहीं खाओगे तुम्हें पता नहीं चलेगा कि घर क्या होता है और पत्नी क्या होती है, भाई क्या होता है और तबाही क्या होती है।
कौन सीता भाभी?
हाँ,
मैं सुधीर बोल रहा हूँ। प्रकाश का एक्सीडेंट हो गया।
क्या उनका एक्सीडेंट हो गया?
हाँ, अंदरूनी गहरी मार लगी है और बहुत सीरियस है।
वो है कहाँ?
नेशनल हॉस्पिटल में।
मैं अभी आती हूँ।
प्रकाश का एक्सीडेंट? <laughs> भाभी तुम अब तक इन पर एतबार करती हो? अरे सब नाटकी लोग हैं, ये सब इनकी चाल।
लगता है दूसरों के दिल का मैल साफ करते करते तुम्हारा दिल मैला हो गया है। ये फोन सुधीर भैया का था। डॉक्टर साहब, मेरी सारी दौलत ले लीजिए, मेरे पति को बचा लीजिए, मेरे सुहाग को बचा लीजिए डॉक्टर साहब।
जो भी हमारे बस में है हम जरूर करेंगे, आगे भगवान की मर्जी। बॉय चलो।
Prakash, I am sorry भाभी, माफ कर दो मुझे।
नहीं अमर, तुम बुरा मत मानो, इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं।
कहाँ जा रही हो भाभी?
अगर सावित्री अपने पति के प्राण यमराज के हाथों से छीन कर ला सकती है तो मैं क्यों नहीं? आज मैं भी देखूंगी किस तरह मेरे तपस्या के दीप बुझाकर वो मेरे पति को मुझसे छीन कर ले जाएंगे।
हे माँ, अपने पति की जिंदगी की भीख मांगने मैं तेरे द्वार आई हूँ। मुझे खाली हाथ मत लौटाना, मैं खाली हाथ जाऊंगी भी नहीं।
दया हम पे रखना, भरोसा तेरा है।
लेकिन मैं कौन सा मुंह लेकर उसके सामने जाऊंगा?
अरे पागल, भाभी तो महान है। मैं भी आया।
लेकिन तू कहाँ जा रहा है?
थोड़ी देर रुक, मैं भी आया।
अब तुम्हारा ड्रामा खत्म हो गया मिस कामिनी देवी। अबे
छोड़ दो मुझे।
वाह राकेश वाह, अरे तूने तो बाजी ही पलट दी।
अरे बहना तू एकदम सही टाइम पर आ गई, पहचानी से। यही कामिनी थी और यही सीता है। आज हम इससे सारे बदले निकाल लेंगे।
ठीक कहा तुमने। कम से कम राखी की लाज तो रखी होती। आज तक मेरी आंख पर फरेब की पट्टी बांधकर तू मुझे गलत रास्ते पे चलाता रहा। अरे तूने जिसकी जान लेने की कोशिश की थी उसने ही आज मेरे बेटे की जान बचाई है। मैं दोबारा अपनी बहू को खोना नहीं चाहती। छोड़, छोड़ दे इसे।
अरे वाह मेरे इमोशन के झटके।
छोड़ दे, छोड़ दे मुझे, छोड़ दे।
कामिनी बनकर बेवकूफ बना। सीधी तरह बैठी रह। नहीं चलाओ गाड़ी, चलाओ।
भाभी, प्रकाश बेटे, राकेश, राकेश सीता को उठा कर ले गया है।
क्या बात है माँ? कहाँ?
ब्लैक टावर पे। तो जल्दी जा बेटे, वरना अनर्थ हो जाएगा।
Black tower.
छोड़ दो मुझे, छोड़ दे।
मेरी बेईमानी के झटके उस आवारा प्रकाश को शराब और शबाब के कुएं में डुबाकर अपनी उस बेवकूफ बहन को मीठी मीठी बातों से फुसलाकर इन लोगों की प्रॉपर्टी तो मैं कब की हड़प गया होता, मगर तुम और अमर मुझे बार बार झटके देते रहे। मैं तुझे यहाँ इतनी ऊंचाई पर नजारा दिखाने नहीं लाया हूँ। ये प्रॉपर्टी के कागजात और ये चेकबुक, इन पर फौरन दस्तखत कर दे। देखते क्या है, दस्तखत कर, दस्तखत कर। नीचे देख, देख। इतनी ऊंचाई से अगर मैंने तुझे नीचे फेंक दिया ना तो तेरे छोटे छोटे टुकड़े भी नहीं मिलेंगे। साइन कर।
ये प्रॉपर्टी मेरे पति और सास की अमानत है, मैं इन पे साइन नहीं करूंगी। तुझे जो कुछ करना है कर ले।
दूंगा नीचे, मैं कह रहा हूँ। राकेश, सीता को छोड़ दे। अरे मेरी जवानी के झटके, तूने आने में बहुत देर कर दी। जब तक तू ऊपर आएगा ये खेल खत्म हो चुका होगा। <laughs> बहुत हो गया तेरा ड्रामा। तू कलम चलाती है सीता रानी या मैं पिस्तौल चलाऊं?
मैं साइन नहीं करूंगी।
तू क्या समझती है इस चिड़िया के झटके तुझे बचा लेंगे? साइन कर, साइन कर, साइन कर।
नहीं करती, नहीं करती।
तो पहुंच गया।
अमर, अमर, अमर बेटे गजब हो गया। सीता बेटे को राकेश जबरदस्ती उठाकर ब्लैक टावर पर ले गया।
अमर मुझे माफ कर दे।
प्यारे, ये कानून के फटके तुम्हारे सारे जवानी के झटके मिटा देंगे। इधर इधर इधर।
हाय राकेश।
अबे कुत्ते की दुम, सोनिया की रिवॉल्वर में नकली गोलियां मैंने डाल रखी थी। सोनिया, इनको इनकी आवाज भी सुना दो।
ये है तुम्हारे जुर्म का इकरार।
मेरे जुर्म के वो सबूत जो मुझे फांसी के फंदे तक पहुंचा सकते हैं, उन्हें मैं हमेशा मिटा देता।
अभी तू इतनी देर से खड़ा क्यों है? पत्थर फोड़, जेल को जा, चक्की पीस, जेल को जा, जा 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 जा।
चल अंदर।
Thank you Sonia.
You most welcome.
ये चेकबुक और प्रॉपर्टी के पेपर्स मैंने इन पर साइन कर दिए हैं।
नहीं, ये सारी जायदाद तुम्हारी है, हो सके तो मुझे माफ कर दे, माफ कर दे।
सीता, इसका मतलब तुमने मुझे माफ नहीं किया। मेरी गलतियों की इतनी बड़ी सजा तो मत दो सीता।
अरे ये ये आप क्या कर रहे हैं?
I love you Sita, I love you, I love you.
अमर बेटे, अमर,
क्या बात है चाची?
अपने चाची पर अब तक गुस्सा है क्या? कहाँ जा रहा है तू?
चाची, तुम्हें तुम्हारा बेटा मिल गया, बहू मिल गई, प्रॉपर्टी मिल गई, मुझे भी तो मेरी असली प्रॉपर्टी के पास जाने का मौका दो।
हाँ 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 हाँ
माँ जी, मुझे पता है इसकी असली प्रॉपर्टी क्या है।
हाँ।
आशा, अमर यहाँ आओ। यही है ना तेरी असली प्रॉपर्टी?
अरे वाह भाभी जी, आपने तो कमाल कर दिया खड़े खड़े।